चलें गाइस, अब हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं बेटा। AS level paper number one है आज हमारा, ठीक है। और पेपर नंबर वन के अंदर बेटा मैं यहाँ लिख दूं क्योंकि ये पीडीएफ मैं आपके को क्लास के बाद शेयर कर दूंगा। Guys this is my paper one of AS level, और AS level का बेटा ये पेपर वन है, ठीक हो गया बेटा। पेपर वन है और आपका जो वेरिएंट है ना वो वेरिएंट है वन वन, और एयर आपका जो है वो है नाइन मई जून दो हज़ार तेईस, ठीक है बच्चों। तो nine six one eight paper one. चलें गाइस शुरू करते हैं। तो बच्चों हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं बेटा मई जून दो हज़ार तेईस का वेरिएंट वन वन है आपके पास पेपर वन का, ठीक है बेटा। स्टार्ट करते हैं, चलें चलें भाई बच्चों, ये वही फॉर्मेलिटीज़ हैं आपके पास, ठीक है। यहाँ पे मैं नाम लिख रहा हूँ, मैं हमेशा आपको ये बार बार इससे पढ़ाता हूँ ताकि आपको ये सब चीज़ें याद रहें। बच्चों आपका टाइम कितना है बेटा, वन आवर थर्टी मिनट्स का, ठीक है। और वही सब चीज़ें हैं कि भाई आपको कोई ब्रांड का नाम नहीं लिखना है, कोई करेक्टिंग फ्लूइड नहीं लिखना है, करेक्टिंग पेन को इस्तेमाल नहीं करना है, एच बी पेंसिल इस्तेमाल करनी है डायग्राम और ग्राफर के लिए। बेटा बार कोड पे कुछ भी नहीं लिखना है आपको, ठीक है बेटा। करेक्शन मटेरियल कोई भी यूज़ नहीं करना है, कैलकुलेटर अलाउड नहीं है। सेवेंटी फाइव मार्क्स का आपका पेपर है, सही है। और सारे के सारे मार्क्स ब्रैकेट के अंदर लास्ट में लिखे हुए हैं। कोई भी हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का नाम, मतलब ब्रांड का नाम नहीं लिखना, माइक्रोसॉफ्ट, आईफोन वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं लिखना है, ठीक है बेटा। चलें भाई क्वेश्चन नंबर वन स्टार्ट करते हैं। This is my question number one, chapter number one से आ गया बेटा। आ, बच्चों याद होगा आपको कि भाई ड्राइंग लिस्ट क्या होती है, चलिए बताओ बेटा। जब हम वेक्टर ग्राफिक पढ़ते हैं तो वेक्टर ग्राफिक के अंदर इस तरीके से ड्राइंग ऑब्जेक्ट्स होते हैं बेटा।
List of drawing objects involved in image.
List of objects.
हाँ वेरी गुड बेटा, फौरन से जैसी जवाब आया करे तो मुझे बोल दिया करें ताकि मुझे पता हो। तो बच्चों वेक्टर ग्राफिक के अंदर जो इमेज होता है उसके अंदर जो ड्राइंग ऑब्जेक्ट्स होते हैं उन ड्राइंग ऑब्जेक्ट की जो पूरी लिस्ट होती है वो क्या कहलाती है, ड्राइंग लिस्ट। तो हम क्या बोलेंगे जल्दी बताओ, लिस्ट ऑफ ड्राइंग ऑब्जेक्ट्स, है ना भाई, क्या बोलेंगे लिस्ट।
Involved in image.
हाँ मैं यहाँ लिख भी देता हूँ, this is from chapter number one, ठीक है। हम क्या बोलेंगे, all the drawing objects of an image, ये लिख देते हैं, या list, a list that is stored the required object, या शॉर्टली क्या बोल देंगे, all the drawing objects of an in an image, all the drawing objects in an image, ठीक है बच्चों।
इमेज में जितने भी ऑब्जेक्ट होंगे वो सारे के सारे क्या होंगे बेटा, ड्राइंग लिस्ट। ठीक है गाइस। आ, बच्चों उसके बाद वो आपसे कह रहा है कि भाई वो इमेज जो पिक्सल से मिलके बनती है, बच्चों बताओ पिक्सल से इमेज मिलके बनने वाली क्या कहलाती है, वो इमेज क्या कहलाती है?
स्मॉलेस्ट जी
अबे बिट मैप।
Bitmap image.
pixel, smallest pix,
हाँ बिट मैप। उस बिट मैप में छोटी सी चीज जो होती है ये क्या कहलाती है बच्चों?
smallest picture element.
Smallest part of an image. ठीक है, पिक्सल is a,
Smallest identified component of an image.
हाँ, smallest part of an image,
Sir ये लिख सकते हैं smallest picture element.
smallest identifiable picture element ये कह सकते हैं।
ठीक है sir.
मैंने कहा the smallest part of an image, एक इमेज का सबसे छोटा पार्ट क्या कहलाएगा बेटा? पिक्सल। कोई बच्चा बताएगा कलर डेप्थ क्या होती है? एक पिक्सल में कितने नंबर ऑफ बाइनरी बिट्स हैं बच्चों? एक पिक्सल में जैसे लेट सपोज यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच है, ठीक है बेटा।
Number, number of pixels to represent each
हाँ उल्टा बोल दिया बेटा, number of bits per pixel, बोलो number of bits.
number of bits per pixel.
शाबाश। एक पिक्सल में कितने नंबर ऑफ बाइनरी बिट्स हैं ये कहलाता है क्या बच्चों? चलिए बताओ क्या कहलाता है? कलर डेप्थ, है ना भाई। तो कलर डेप्थ का मतलब एक्चुअल में शार्पनेस टाइप चीज होती है, और अगर यहाँ पर चार बिट का है तो शार्पनेस कम होगी, आठ बिट का होगा तो शार्पनेस ज्यादा होगी। तो गाइस जल्दी से बताओ कलर डेप्थ का मतलब क्या लिख रहे हो आप लोग, बोलो। Number, शाबाश।
Number of bits per pixel.
तो गाइस यहाँ लिखा number of bits, bits per pixel. ठीक हो गया बच्चों। तो यहाँ पर आपको तीन में से तीन मार्क्स मिल गए माशाल्लाह से। चैप्टर वन का ये सवाल था। Now we have the another question from chapter number one. कह रहे एक बिटमैप इमेज है बेटा। बिटमैप इमेज कौन सी होती है? जो पिक्सल से मिलके बनती है। कहता है बिटमैप इमेज स्टोर कर रहा है, मतलब the images are photographs of the holiday. ठीक है बच्चों, हॉलीडे लोकेशन पे जा रहे हैं। कलर डेप्थ का मतलब होता है number of bits per pixel, and image resolution का मतलब क्या होता है? Raw pixel into column pixel, कितने रॉ और कॉलम पिक्सल है। ठीक है, कहता है कलर डेप्थ और image resolution are both included in the file header. ठीक है, इसके अलावा और क्या क्या स्टोर होगा? कोई बच्चा बताएगा फाइल हेडर क्या होता है?
File size. File,
what,
Date store हो सकती है।
Sir extension.
शाबाश,
Size.
file size.
Size, very Very good. तो गाइस यहाँ पर अगर लेट सपोज ये कोई इमेज है ना, और इमेज का नाम है बिटमैप इमेज। बिटमैप इमेज के अंदर एक आपके पास फाइल हेडर होता है बेटा। इमेज अलग होती है, और इमेज की सारी की सारी इंफॉर्मेशन कहाँ पे स्टोर होती है बेटा? इमेज हेडर में, जिसको तुम फाइल हेडर कहते हो। ठीक है गाइस, मैं डायग्राम भी बना रहा हूँ ताकि जब मैं ये पीडीएफ शेयर करूँ तो आप लोगों के पास मौजूद हो। बेटा फाइल हेडर के अंदर कुछ चीज़ें स्टोर होती हैं, दो चीज़ें उसने आपको बता दी हैं। कौन कौन सी बता दी हैं बेटा? कलर डेप्थ और
इमेज रेजोल्यूशन।
शाबाश, कलर डेप्थ स्टोर होती है, इमेज रेजोल्यूशन स्टोर होती है, फाइल का साइज स्टोर होता है,
फॉर्मेट भी।
फॉर्मेट भी स्टोर होता है,
सर डेट स्टोर नहीं होती?
Type of compression.
File size भी स्टोर होगी, फाइल का फॉर्मेट भी स्टोर होगा। और बोलो।
Sir date.
Date, date तो नहीं बोलेंगे, डेट को क्या बोलेंगे, मतलब किस डेट पे बनी है ये कह रहे हो
यस सर।
यार। ये
Sir, order of packets?
Order of packets नहीं, इसमें नहीं होता ऑर्डर ऑफ पैकेट्स, वो तो एरर में होता है।
Okay.
इसमें आप ये बोल सकते, हाँ हाँ तो वो आ गया ना, फाइल फॉर्मेट में आ गया ना, बीएमपी वगैरह।
कौन सा सर बीएमपी?
बेटा कंप्रेशन टाइप लॉसी है, लॉसलेस है, ठीक है। कंप्रेशन की
सर एक बात पूछूँ आपसे मैं?
जी बेटा पूछो।
सर ये ये जो रिकॉर्डिंग्स हो रही है ये हम लोग को मिलेंगी या यूट्यूब पे मिल जाएंगी हमें?
जी बेटा यूट्यूब पे मिल जाएगी, इट्स गोना, ये लाइव जा रही है ना, तो वहां पे आपको मिल।
Okay sir, thank you.
चलो बेटा कंप्रेशन की टाइप हो गई, ठीक है ना। और गाइस इमेज रेजोल्यूशन में मैं डायमेंशन भी कह सकता हूँ कि हंड्रेड पिक्सल रॉ में और हंड्रेड पिक्सल कॉलम में, ठीक है। तो भाई हमने आ, यहाँ पर उसने कहा कलर डेप्थ और इमेज रेजोल्यूशन हो गया, तो इन तीनों में से लिख दो कुछ भी, है ना।
सर मेरे ख्याल से मार्किंग स्कीम में डेट भी लिखा होता है।
नहीं बेटा डेट नहीं लिखा हुआ होता, ठीक है। डेट का मतलब होता है लोकेशन, ठीक है, वो नहीं है डेट।
सही है, ठीक है।
डेट का मतलब होता है डेट ऑफ ऑर्गन, मतलब किस डेट को ओरिजिनेट हुआ है, ये कह रहे हो आप लोग।
Yes sir.
नहीं बेटा इसको नहीं लिखो, मैं आपसे कह रहा हूँ ना, अवॉइड करो इस चीज को।
ठीक है सर।
आप ये कह सकते हो कि भाई लोकेशन क्या है। अच्छा guys what is meant by location?
कहाँ पे स्टोर हुई हुई है?
हाँ लाइक that, हाँ डायरेक्टरी, ठीक है।
Address.
तो डेट से अवॉइड करें आप लोग, ठीक हो गया बेटा। मैंने कहा, मैंने यहाँ लिख दिया फाइल का साइज क्या है, कितने बाइट का है, केबी बाइट वगैरह का। और गाइस आपने ये लिख दिया कंप्रेशन की टाइप क्या है, ठीक हो गया बेटा। चलें, और फाइल फॉर्मेट भी आ सकता है। बच्चों हमने पेज नंबर वन कर लिया है बेटा, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि इसमें कोई रॉकेट साइंस हुई नहीं होगी। Now we are moving to the page number two हो गया, अब थ्री पे मूव करो। चलो भाई फाइल साइज का फॉर्मूला आ गया। बच्चों मैंने हमेशा बताया कि जब भी आपको you have to calculate the file size, तो फाइल साइज का फॉर्मूला बड़ा सिंपल सा होता है बेटा। बच्चों बताओ क्या फॉर्मूला होता है?
Number of pixel high multiply by number of pixel wide multiply
Screen resolution multiply by
Multiply by resolution.
by colour depth.
सही है, raw pixel into column pixel into colour depth या बिट डेप्थ, है ना भाई? ठीक है बेटा। अब guys, हाँ स्क्रीन रेजोल्यूशन, स्क्रीन तो नहीं, कलर रेजोल्यूशन हो गया।
screen resolution into colour
ठीक है गाइस, ये फॉर्मूला होता है। ठीक है, मैंने यहाँ लिख दिया, आइए दोबारा लिखते हैं। फाइल साइज जब आप कैलकुलेट करोगे तो आप निकालोगे raw pixel into column pixel, number of pixel wide और number of pixel high into colour depth या बिट डेप्थ। ठीक है ना। चलिए तो guys number of pixel raw में कितने जल्दी बताओ, वाइड हाई। अब देखो इसमें दो, दो चीजें, वाइड का मतलब होता है ऐसे, ठीक है ना।
पंद्रह सौ।
तो अगर मैं वाइड लिखूंगा तो भाई वाइड का मतलब तो कॉलम होगा, है ना, सही कह रहा हूँ ना।
तो
और हाई का मतलब ऐसे होगा, तीन, तीन था, थ्री थाउजेंड हाई, ठीक है।
ग्यारह
तो मैं कहता हूँ रॉ और कॉलम कुछ भी हो, इट डजेंट मैटर, आपको कुछ भी लिख देना है। तो भाई वाइड में क्या लिखूंगा बच्चों जल्दी बताओ। वाइड, वाइड का मतलब ऐसे होता है, ऐसे। तो ऐसे अगर होगा बच्चों चेक करें, तीन हजार पिक्सल हाई हैं, तो ये हो गया, ठीक है, ये कॉलम हो गया, और रॉ में होगा वाइड यानी कि पंद्रह सौ, ठीक है ना, और हाइट हो गया तीन हजार। आगे बोलो बच्चों, बताओ बच्चों कितनी कलर डेप्थ है बेटा, एट बाइट, सही है ना, कितना होगा एट बाइट। आंसर आपका किस में आएगा बेटा, बाइट में, बगैर कैलकुलेटर के आपको ये निकालना है, ठीक है। आंसर आपका आ रहा होगा बाइट में। गाइस बाइट से उसने किस में बोला है, उसने कहा है आपको आंसर चाहिए बाइट में या कि, किलो बाइट में या मेगा बाइट में, जल्दी बताओ।
megabyte.
Megabyte में।
गाइस अगर मैं डिवाइड बाय थाउजेंड करूंगा तो किलो बाइट हो, किलो बाइट होगा, है ना, बोलो हाँ या ना।
यस।
अगर मैं थाउजेंड से डिवाइड करूंगा बेटा तो किलो बाइट होगा, देखते रहना। अगर मैं दो दफा थाउजेंड से डिवाइड करूंगा तो क्या होगा, बाइट।
मेगाबाइट।
मेगाबाइट।
Sir one मल्टीप्लाई बाय टेन की पावर सिक्स नहीं लिख सकते?
तो गाइस मैं जी वन मल्टीप्लाई बाय टेन की पावर सिक्स भी लिख सकते हैं जी। एक्चुअल में टेन की पावर सिक्स का मतलब यही होता है ना। अब बेटा हमने क्या करा, हमने दो जीरो से दो जीरो कैंसिल करे, हमने दो जीरो से दो जीरो कैंसिल करे, हो गया, शॉर्ट हो गया। हाँ बोलो हाँ या ना।
जी सर।
जी सर।
तो, तो भाई अब आंसर निकालो तो पीछे क्या आएगा, fifteen into thirty into eight divide by ten.
Yes sir.
जल्दी से निकाल लो, अब छोटा हो गया, बगैर कैलकुलेटर के निकालो।
Thirty six. Thirty six.
हाँ, your answer is thirty six. देखा आपने क्यों करा मैंने, ठीक है, your answer is thirty six megabyte, बगैर कैलकुलेटर के करना है।
सर नीचे टेन इंटू टेन नहीं होगा?
टेन इंटू टेन नहीं होगा,
सर थ्री सिक्सटी नहीं होगा?
आपने सिर्फ दो जीरो काटे हैं।
मैंने दो जीरो काटे।
तो उधर टेन इंटू टेन है नीचे।
डिवाइड बाय हंड्रेड होगा ना?
सर थ्री सिक्सटी आ रहा है, थर्टी सिक्स तो नहीं आ रहा।
अभी थ्री सिक्सटी आ रहा है बच्चों। ओके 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 ओके, गड़बड़ हो गई।
जी सर थ्री सिक्सटी है।
एक मिनट रुको, फिर थ्री सिक्सटी फिर गलत आ रहा है, रुक जाओ गाइस। इसका मतलब होता है टेन की पावर सिक्स, ठीक है ना। टेन की पावर सिक्स का मतलब क्या, टेन के बाद कितने जीरो हैं? आ, रुक जाओ, टेन की पावर सिक्स का मतलब एक,
एक वन के आगे छह जीरो।
वन के आगे छः जीरो, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक हो गया गाइस। अब मैंने ये तीन जीरो से ये तीन जीरो कैंसिल कर दिए,
सही आ रहा है, मैंने कैलकुलेटर से भी चेक कर लिया, थर्टी सिक्स ही आ रहा है।
तो फिर ये थ्री सिक्सटी क्यों बोल रहे हैं? दो जीरो से दो जीरो गए गाइस। अब बताओ फिफ्टीन कैलकुलेटर से कर दो एक, three into eight divide by ten. अब बताओ
जी सर, thirty six आ रहा है, थर्टी
Fifteen into three into
सही।
सिक्स आ रहा है।
तो झा तो झाई लो, मैंने सही तो किया था, फजूल में मुझे च- परेशान कर रहे हो।
Sorry sir, sorry.
Sorry sir.
कोई बात नहीं, मैं खुद परेशान हो गया, मैंने बोला ये क्या हो गया भाई।
गुस्सा नहीं सर, रमजान।
चलो चलें गाइस, तो आंसर आ गया थर्टी सिक्स मेगाबाइट। चलें guys, we are moving to the next question. यहाँ पर क्या लिखा हुआ जरा चेक करें। कहता है कुछ भी नहीं कहता, कहता है कि यार एक होती है, हाँ कहता है कि भाई फोटोग्राफ है उसको तुम कंप्रेस कर रहे हो before they are uploading to the web server. जैसे जैसे मैं रिकॉर्डिंग करके अपनी वेबसाइट पे जब डालता हूँ वेब सर्वर पे, तो वो रिकॉर्डिंग को मैं कंप्रेस कर रहा हूँ, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे। तो आपसे मैं पूछता हूँ, कस्टमर डाउनलोड द फोटोग्राफ या रिकॉर्डिंग जो भी है फ्रॉम द वेब सर्वर, तो एक्सप्लेन करें क्यों आप कंप्रेस कर रहे हैं और उसके क्या फायदे हैं। बच्चों वाली बात है यार ये तो।
It will help customers to download it more quickly and
storage space कम लेगा।
Faster download time,
स्टोरेज
yeah.
शाबाश, फास्टर डाउन, वेरी गुड।
स्पेस कम लेगा।
और more customer can store more images वगैरह इस टाइप की चीज़ें। आओ बच्चों को एक बेनिफिट लिखवाओ, customer will be able to download the photograph in less time, ठीक है ना। अब मैं इतनी लंबी लंबी नहीं कर रहा भाई, मैं बस यहाँ पे पॉइंट लिख रहा हूँ, आप लोग लंबी कर लेना।
less bandwidth.
हाँ, डाउनलोड इन लेस टाइम, ठीक है, और दे विल टेक, या ऐसे बोल सकते हैं इसमें इंटरनेट की लेस बैंडविड्थ इस्तेमाल हो रही है,
स्टोरेज स्पेस कम ले रहा है।
कस्टमर की स्टोरेज स्पेस कम ले रहे हैं। The photograph will take up less space on less space on customer storage medium, है ना। Photograph will take less space on customer का storage medium, on customers storage medium, ये बात हो गई बेटा दूसरी। नाउ वी हैव तीसरा क्वेश्चन। तीसरा पॉइंट क्या है जल्दी बताओ। कस्टमर के डाउनलोड मोर फाइल्स ना, can store more files.
Sir ये तो दूसरे वाले में ही नहीं आ जाएगा बात।
अबे नहीं, ये वही सब बातें हैं, अगर आप ये भी लिखते हो इसमें भी मिल जाएगा, कोई मसला नहीं है इससे। अब बैंडविड्थ वाला भी तो यही है, कस्टमर कैन यूज या they will take less, they will क्या बोलूँ, they will take, take less of the customer bandwidth.
सही है सर।
वही बैंडविड्थ का फैक्टर बताओगे कि customer can use less bandwidth.
Compression के बस फायदे बताने हैं।
ठीक है सर।
क्या बेटा?
कंप्रेशन के फायदे बताने हैं।
हाँ, कंप्रेशन के फायदे बताने ना। चलो गाइस, आपको पता है ना आर एल ई क्या होता है? पढ़ाया था ना आपको पहली दफा भी कि अगर कोई आपके पास इमेज होती है ना, उस इमेज के अंदर मैं यहाँ बना, हाँ रन लेंथ इनकोडिंग बेटा, रन लेंथ इनकोडिंग में अगर आपके पास कोई पिक्सल है ना, और
रन लेंथ इनकोडिंग।
है अब न दूंगी बालम बेटा बच्चा।
ये कौन है भाई? सारा क्या हो गया तुम्हें? सारा क्या हो गया बेटा? सारा मैं सॉरी, मैं रिमूव कर रहा हूँ बेटा, अब क्या करें? ठीक है
रोजा लग रहा है इनको अभी भी।
चलो, तो बच्चों अब मैं आपको बता रहा था कि भाई अब एक अगला सवाल आया रन लेंथ इनकोडिंग का, ठीक है
तो जरा ऊपर कर दें, एक पॉइंट लिख रहा था।
ओके
सही है।
बच्चों आर एल ई क्या होता है जल्दी बताओ।
सर वो कंसेक्यूटिव नंबर ऑफ पिक्सल्स को स्टोर कर लेता है और उसकी कलर वैल्यू को भी।
रन वैल्यू और रन काउंट।
अच्छा
फॉर एग्जांपल ए सात बार लिखा हुआ है तो उसे एक ही दफा कर लेगा और सेवन ए कर देगा।
हाँ ठीक है, सही है। ये कौन एनोटेट कर रहा है? ये क्या लिखा हुआ है स्क्रीन पे? किसने लिखा है?
आपका फैन है सर।
अबे मैंने देखा भी नहीं, अभी देख रहा हूँ। अच्छा चलो भाई आर एल ई के बारे में बताओ। गाइस आर एल ई के बारे में अगर हम बताएंगे तो ये आपके पास अगर वाइट है, ये वाइट है और ये ब्लैक है, और वाइट का लेट सपोज लिखा हुआ है 25, तो बताओ आर एल ई में रन क्या क्या लिखा हुआ आएगा? रन वैल्यू और रन काउंट ना, तो लिखा हुआ आएगा 25, कितनी बार रिपीट हुआ है बेटा? दो दफा। Am I clear?
यस।
यस सर।
ठीक है ना। और अगर ब्लैक का मतलब लिखा हुआ लेट सपोज 2, तो क्या होगा? अ, 2 जो है वो एक बार रिपीट हुआ है। गॉट इट ना? तो ये होता है रन वैल्यू और रन काउंट।
ठीक है, चलो
Yes sir.
क्या सवाल है बच्चों, उसका जवाब दो। चलो चलो जवाब दो। किटकेट खा लो, बस जवाब दे दो।
सर क्या पता वो पहले से ही कंप्रेस हो।
हम्म,
क्या पता वो पहले से ही कंप्रेस हो। इमेज जो है।
अच्छा, और
When there are no repeating pixels, consecutive repeating pixels.
भाई क्या सवाल पढ़ लो। Image can be compressed by using R L E. Explain the reason R L E may not reduce the file size of a bitmap image. तो कह रहे क्यों नहीं करेगा,
तो ऐसा हो सकता है कि आर एल ई ना करे?
मुझे सवाल ही भी देखने दो। Why R L E may not reduce the file size of an image. एक तो ये बात हो गई, चलो पहले से होगा। अच्छा
पॉसिबल है कि आर एल ई कंप्रेस ना करें?
हाँ है जी, बिल्कुल है, क्यों नहीं है, ये क्या बात है। बच्चों बताएं क्या रीजन होगा।
सर क्या पता सिर्फ ब्लैक एंड वाइट इमेज हो।
सर जब ज़्यादा रिपीटिंग एट्रीब्यूट्स नहीं होते तो वो फिर बार बार बार
ये बात, ये बात वेरी गुड। क्या नाम है आपका?
सर है यहाँ।
हम्म, मैं आपके सामने इमेज बनाता हूँ, बताना आर एल ई क्या करेगा। ये देखो, black white black white black white, फिर दोबारा ब्लैक, फिर वाइट, फिर ब्लैक, फिर वाइट, फिर ब्लैक, फिर वाइट, फिर ब्लैक, फिर वाइट। चलो भाई फॉर एग्जाम्पल बच्चों, ब्लैक का मतलब है 25 और वाइट का मतलब है 11। चलो भाई बच्चों बताएं जरा, ब्लैक का ये वाला क्या लिखोगे? 25 एक दफा रिपीट हो रहा है, है ना, और वाइट क्या लिखोगे बेटा? 11 एक बार रिपीट हो रहा है। फिर ब्लैक क्या लिखोगे? 25 एक बार रिपीट हो रहा है। वाइट का क्या लिखोगे? 11 एक बार रिपीट हो रहा है। तो ये कंप्रेस हो रहा है या और ज्यादा लंबी कर रहे हो तुम? हाँ,
और ज्यादा लंबी हो।
अजीब।
और ज्यादा लंबी हो रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ, आर एल ई स्टोर करता है colour and the number of time it occurs, है ना। और अगर इमेज में कंसेक्यूटिव पिक्सल नहीं हुए तो गड़बड़ हो जाएगी ना। बोलो गॉट इट?
समझ आ गया?
Yes sir.
तो ये तो एक ही रीजन हुआ, ये तो तीन मार्क्स का आंसर है।
शाबाश। एक ही रीजन को लिखना है और उसी को डिस्क्राइब करना है, यही
जी सर।
सर एग्जाम्पल भी देनी है कोई?
होता है। एग्जाम्पल भी देनी है, मैंने दे दी ना एक।
ब्लैक एंड वाइट पिक्चर की दे देंगे।
समझ आई? रीजन एक ही है कि if the image does not have an consecutive number of pixel तो वो फिर आरएलई में लेने के देने पड़ जाएंगे।
जी sir.
ठीक है, उसी बात को लंबी करके लिखो और उसका रीजन लिख दो।
Yes sir.
सबसे पहले एग्जामिनर को बताना है कि भाई आरएलई करता क्या है। जल्दी बताओ आरएलई क्या स्टोर करता है?
Value run count.
are, हाँ, RLE store the run value and हम इसको बोलते हैं रन वैल्यू और रन काउंट ना, तो हम बोलेंगे आरएलई स्टोर्स अ कलर।
Looks for consecutive number of pixels.
बच्चों मैंने क्या बताया, कलर को क्या बोलते हैं, रन वैल्यू या run count?
Value.
Value.
Run value and the number of time it's occur को क्या बोलते हैं, रन काउंट। चैप्टर वन के पूरे प्रीमियम लेक्चर यूट्यूब पे डले हुए हैं, सब बच्चों को वो देख लेने चाहिए हैं। And number of time it occurs, ठीक है, number of time it occurs को मैं क्या कहता हूं बेटा, रन काउंट। ठीक है, ये एक बात हो गई। Number of time it occurs consecutively, consecutively नहीं लिख रहा मैं। चलें गाइस, पॉइंट नंबर टू। अब मैं बोलूंगा पॉइंट नंबर टू क्या बोलूंगा, an image may not have a, may not have many sequence of repeating characters, है ना। एंड क्या बोलूं, an image may not have many sequence of same colour, सही है। An image may not have many, क्या बोलूं, many sequence of, of same colour. तो क्या होगा बच्चों, बोलो तो क्या होने वाला है, जवाब देना, अब क्या होगा। It would need to store each color and then the, क्या बोले बच्चों, it would need to store each color and then the count which adds the data which is totally incorrect. ये मतलब which is, which is totally large, जो कि बहुत ज्यादा बड़ा होगा, ठीक है ना। It would need to store data, many consecutive नहीं है, it would need to store data, data के बारे में या मैं ये कह सकता हूँ it would need to store color and then the count, ये run value and then run count की बात कर रहा हूँ, सही है। Run count number that is one which adds the data, Which adds data and increase the file size, है ना बच्चों?
दो पॉइंट्स काफी होंगे।
दो नहीं तीन है भाई, ये एग्जाम्पल भी तो दे रहा हूँ, ये एग्जाम्पल भी तो दी हुई है मैंने, ठीक है। अब एग्जाम्पल, इस एग्जाम्पल को जरा तमीज से लिख के दें। फॉर एग्जाम्पल अगर let suppose we have red, green and blue, एक एक कलर के पिक्सल हैं बच्चों, बताओ आर एल ई फॉर्म क्या होगी इसकी, बोलो।
One red, one green, one blue.
ये बात, one red, one green and one blue, सही है बच्चों। तो that's all for, uh, page number three. Question number two हमारा हो चुका है बेटा, वन हो चुका है बेटा। अब जरा आगे लेके चलते हैं, मुझे उम्मीद है कि किसी को कोई मसला नहीं हुआ होगा। आइए बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू ये रहा। डीबीएमएस का सवाल है बड़ा। डीबीएमएस तो आजकल आपका भाई करवा भी रहा है, तो सब बच्चों को फुल ताज़ा ताज़ा याद होगा। बच्चों डीबीएमएस के अंदर वो आपसे कह रहा है कि database is manage by using the database management system, ठीक हो गया। What is meant by the data dictionary? ओहो, one example typically found in the data dictionary. कितना आसान सवाल है बच्चों, जल्दी से बताओ डेटा dictionary क्या।
Sir sir sir
हाँ बोलो।
Data about
Stores
Data about
database.
metadata.
data, data about database.
Store, Store data about the database और द मेटा डेटा, यही सब चीजें ना, ठीक है ना बच्चों। इसमें टेबल का नाम, फील्ड का नाम, डेटा टाइप वगैरह सब आ सकता है, ठीक है बच्चों। तो डेफिनेशन क्या लिखेंगे डेटा डिक्शनरी की, जल्दी बताओ। Store data about the database, ठीक है।
sir sir
बोलो भाई, सुन रहा हूँ।
एक सेकंड के लिए पहले वाला पेज दिखा सकते हैं?
दिखा देता हूँ, दिखा देता हूँ, पूरा पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा। तो गाइस डेटा डिक्शनरी का मतलब क्या है? Data about the database.
Database.
महाद इसमें क्या क्या स्टोर होता है?
सर वो टेबल का नाम हो सकता है।
शाबाश। आगे फील्ड्स, नंबर ऑफ फील्ड्स
सर वो जी सर, फील्ड्स।
और फील्ड्स की डेटा की टाइप।
हाँ जी। तो कीज भी लिख सकते हैं, प्राइमरी की, फॉरेन की।
हाँ हाँ, ये भी स्टोर, फील्ड्स के रिलेशन
हाँ जी।
एंड डेटा टाइप।
सब एक लिखनी थी ना।
मैं सारी लिख रहा हूँ ना ताकि तुम लोग को याद रहे। चलें गाइस, कह रहा है भाई what is meant by data integrity. Guys मैं आपको ये भी लिख देता हूँ कि ये चैप्टर नंबर सिक्स के अंदर ही है, ठीक है बच्चों। आपसे कह रहा है कि भाई डेटा इंटीग्रिटी क्या होती है। इंटीग्रिटी का मतलब होता है चीजें आपस में लिंक होना, ठीक है। और जब लिंक होगी तो भाई क्या होगा, एक जगह पे डेटा जाएगा दूसरी जगह भी जाएगा, एक जगह पे डेटा निकलेगा दूसरी जगह से भी निकलेगा, जो कि रेफर कर दो रेफरेंशियल इंटीग्रिटी, याद आ रहा है है ना।
जी सर।
जी।
चलो भाई,
It ensures that the data is consistent.
Consistent, accurate, up to date, याद आ गया बेटा।
जी सर।
तीन वर्ड मैंने दिए थे ना आपको, कैस्केडिंग अपडेट, कैस्केडिंग डिलीट वगैरह, ठीक है।
बस ये काफी है। It it ensures that the tables are consistent.
यही है बेटा, डेटा इज कंसिस्टेंट, ये लिखना। मेक श्योर, मेक श्योर या making sure that the data is consistent, that data is consistent. Consistent के लिए एक और नाम क्या दिया था मैंने, जल्दी बताओ। एक्यूरेट और फिर up to
Accurate, up to date,
Accurate, up to date.
date. कोई बच्चा बताएगा इसमें टेबल्स आपस में क्या इन्फोर्स करती हैं? रेफरेंशियल एग्जाम्पल, हाँ इन्फोर्सिंग,
integrity.
Integrity.
एग्जाम्पल में ये लिखना है इन्फोर्सिंग, चैप्टर नंबर एट में पढ़ाया है बेटा, इन्फोर्सिंग दोनों टेबल के दरमियान रेफरेंशियल इंटीग्रिटी हो। जब रेफरेंशियल इंटीग्रिटी होती है तो एक टेबल में अगर डेटा डलेगा दूसरे में भी डलेगा ना, बोलो हाँ या ना।
Yes sir.
तो मैं इसको क्या बोलता हूँ, कैस्केडिंग अपडेट
और कैस्केडिंग डिलीट।
into table, cascading deletion of data from table.
Sir इनमें से कोई एक ही लिखेंगे ना?
हाँ बेटा दो लिखने हैं, हाँ चलो एक लिख लो, एक लिख लो। चलेगा, इस क्वेश्चन नंबर टू भी हमारा पूरा हो गया माशाल्लाह से, इसका स्क्रीनशॉट ले लें बेटा।
पूरा नहीं हुआ।
नहीं सर, पार्ट बी है।
अच्छा अच्छा अच्छा, चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लें।
पार्ट बी है। पार्ट बी के चार पार्ट्स हैं।
ओके स्क्रीनशॉट ले लें। क्या हो गया, मैंने मीटिंग लॉक करी हुई क्या? ओके चलें, चलें गाइस, अब आ गए बेटा क्वेश्चन नंबर इसी का पार्ट बी पे बेटा, ये देखिएगा और सारे बच्चे बेटा मैं वेट कर रहा हूँ, मुझे बताएंगे फॉरेन की कौन सा होगा, प्राइमरी की कौन सा होगा।
सर बर्ड आईडी फॉरेन की है।
कैसे पता लगता है आपको बेटा?
सर बर्ड सीन में भी है, बर्ड टाइप में भी है।
सही है,
और प्राइमरी की है बर्ड टाइप में बर्ड आईडी।
ओके,
बर्ड सीन में सीन आईडी।
सब बच्चों को समझ आ रहा है?
जी सर।
जी सर आ रहे हैं।
जी सर।
शाबाश। सो गाइस, इस सवाल के अंदर इतना इजी है ये सवाल, जरा चेक करें। इस सवाल के अंदर वो आपसे कह रहा है प्राइमरी और फॉरेन की कौन सा है, तो आपको ना टेबल के साथ बताना होगा। बच्चों बताओ इसमें जो डेटाबेस है उसका नाम क्या है बेटा? बर्ड। हाँ, डेटाबेस का नाम है बर्ड, और उसके अंदर एक टेबल है बर्ड टाइप, एक का नाम है बर्ड सीन और एक का नाम है क्या? पर्सन।
सर इसने दोनों फॉरेन कीज मांगे हैं, प्राइमरी की नहीं मांगी।
मैं वही आपसे रिलेशन पूछ रहा हूँ ना, आप दोनों फॉरेन की देनी है, मैं तो अभी सवाल पढ़ रहा हूँ, जरा देखें। बच्चों वो आपसे कह रहा है फॉरेन की कौन कौन सी, तो भाई हमने यहाँ पर देखो ये प्राइम, मैं पहले पूरा कौन, अरे मेरा बेटा हाँ ठीक है, ये प्राइमरी की है, ये तो लिखनी नहीं है।
बर्ड आईडी है।
ये प्राइमरी की यहाँ पर आके क्या बन जा रही है,
फॉरेन की।
फॉरेन की।
तो आप बोलोगे bird ID is foreign key in bird scene table. क्या बोलोगे बच्चों? Bird ID is foreign key in bird scene Table.
Table.
तो आप बोलोगे कि भाई बर्ड आईडी है, bird ID is foreign key कौन से टेबल के अंदर बच्चों? बर्ड
तीन।
कैपिटल में लिखा हुआ तो कैपिटल में लिखूंगा बर्ड अंडरस्कोर सीन टेबल, ठीक है। और कोई बच्चा बताएगा और कौन सी प्राइमरी की है वो सीन आईडी लग रही है? नहीं,
पर्सन आईडी है, पर्सन
Person.
Person ID.
आईडी बर्ड सीन में।
हाँ ये प्राइमरी की है, ये कहाँ पे जाके आ रही है?
Person.
अरे ये कहाँ रिपीट हो रही है? ये रही, ये रही।
बर्ड सीन में पर्सन
बर्ड सीन में।
बर्ड सीन में सर।
आई।
तो आप बोलोगे person ID is a foreign key in bird scene table, है ना बच्चों?
Yes sir.
चलें, तो ये मैं यहाँ लिख देता हूँ ताकि जब मैं नोट शेयर करूँ आपको तो ये प्राइमरी की है बेटा और ये भी प्राइमरी की है, ठीक है बेटा। तो ये जो है ये क्या है बेटा? फॉरेन की हो गई, और ये जो हो गई है ये भी फॉरेन की हो गई। तो मैं बोलूंगा person ID is foreign key in bird scene table.
Person ID is a foreign key in bird scene table.
Sir वो सीन आईडी भी प्राइमरी की होगी।
कहाँ बेटा?
बर्ड सीन में सीन आईडी।
हम्म, यार
सर वो प्राइमरी की होगी उसकी।
वो उसकी प्राइमरी की होगी बर्ड सीन की, ठीक है, वो मुझे लिखने की जरूरत नहीं है अभी, क्योंकि हम तो फॉरेन की पे खेल रहे हैं।
सही।
गाइस वो बच्चे जिन्होंने मुझे आ, अभी पास पेपर में ज्वाइन किया है वो मुझे बताएंगे, माइक अनम्यूट करके बताओ फर्स्ट एनएफ का क्या रूल होता है, वन एनएफ का, जल्दी बताएं, जल्दी जल्दी।
सर वो रिपीटिंग ग्रुप्स को एंड करता है।
नो रिपीटिंग ग्रुप्स और, और एक और रूल था,
No data redundancy.
Sub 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 atomic fields.
Data should be, data should be single atomic, हाँ, और, और, और नो डेटा रिडंडेंसी, है ना बेटा।
Single atomic.
सेकंड एनएफ के क्या फॉर्म, सेकंड एनएफ के क्या रूल होते हैं टू एनएफ फॉर्म के?
Ends partial dependency.
One N F होना चाहिए और पार्शियल डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए।
पार्शियल डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। बच्चों मैं पहले लेक्चर रिवाइज करा दूं आपको, क्योंकि अभी सवाल आने वाला है, फिर गजनी की तरह बिहेव नहीं करना मेरे सामने। चलो ये देखें बच्चों स्क्रीन पे बेटा, जब आपकी नॉर्मलाइज फॉर्म फर्स्ट होगी तो उसमें डेटा रिडंडेंसी नहीं होनी चाहिए और सिंगल एटॉमिक वैल्यू होनी चाहिए। सेकंड एनएफ में क्या होता है, data should be in one NF और कोई भी पार्शियल डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। थ्री एनएफ में table should be in two NF और कोई भी ट्रांजिटिव या नॉन की डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए।
नहीं होना चाहिए।
यही है ना बच्चों,
Yes sir.
यही है ना बच्चों, शाबाश।
ठीक है।
चलो बेटा अब सवाल आने वाला है तो फिर अब ये सवाल आपसे होना चाहिए।
सर नॉर्मलाइजेशन की क्लास की रिकॉर्डिंग कहीं आपने अपलोड की हुई?
जी बेटा मैंने वेबसाइट पे करी नहीं है, कर दूंगा आज, आज रात में, टाइम मुझे मिल नहीं रहा।
ओके।
आपने
अच्छा बच्चों तो हम अभी आपको करवा रहे हैं AS का ये वाला पास पेपर, आज है भाई वन वन। तो बच्चों अब हम आ गए इस सवाल में, ठीक है भाई। नाउ अब आपको मुझे बताना है, ये जो मैंने मेहनत करी है इसलिए करी थी। फर्स्ट नॉर्मलाइज फॉर्म बताओ बेटा, पार्ट ए होगा,
सेकंड सेकंड होगा no repeating
There are no repeating groups of attributes.
हाँ, there are no repeating groups of attribute. Guys अब हम आ रहे हैं बेटा सेकंड एनएफ पे, बताओ
no partial dependencies.
No partial dependencies.
कहाँ लिखा हुआ है, मेरे नहीं रहा मुझे बताओ,
थर्ड पे
Third pair.
क्या बात है। थ्री एनएफ क्या होगा बेटा,
fully dependent on primary key.
All fields are fully dependent on primary key.
Fully dependent on the primary key.
यानी कि नो ट्रांजिटिव dependency, है ना।
No transitive dependency.
ट्रांजिटिव जिसको पता होगा वो समझ जाएगा कि ये नो ट्रांजिटिव की बात कर रहा है, क्योंकि ट्रांजिटिव में क्या होता है, नॉन प्राइम एट्रीब्यूट दूसरे नॉन प्राइम पे डिपेंड कर रहा होता है, जो कि बिल्कुल ही गलत होता है, है ना बेटा।
Yes, sir.
चलें गाइस इसका स्क्रीनशॉट नहीं लें, आगे चलते हैं। Now you have to write the SQL query. ओहो सिर्फ टेबल बनाना है, सबसे आसान पता है कौन सा होता है एसक्यूएल क्यूरी का? टेबल बनाना। टेबल देखो, डेटा की टाइप छापो, निकल जाओ आगे। बच्चों डेटा की टाइप बनाने से पहले मुझे बताओगे कि चैप्टर नंबर एट में डेटाबेस में डेटा की टाइप में इंटीजर होता है? बोलो हाँ या ना।
Yes.
रियल होता है बेटा?
Yes.
बेटा बुलियन होता है?
यस।
यस।
बताओ स्ट्रिंग होता है या नहीं होता?
नहीं होता।
नहीं होता।
वारचार।
नहीं होता,
हाँ हाँ,
वारचार होता है सर।
चार और
चार होता।
ये हुई ना बात।
वारचार होता है।
गाइस स्ट्रिंग नहीं होता, क्या होता है? वारचार। क्योंकि मैं फिर आपसे कह रहा हूँ, आप लोग गजनियों भूल गए होगे तो मैं आपको रिवाइज करा दूं कि कैरेक्टर जो आपका आपके सूडो कोड में कैरेक्टर होता है वो तो होता है, स्ट्रिंग के बजाय होता है वेरिएबल कैरेक्टर, जिसको तुम वारचार कह रहे हो। अगर ब्रैकेट में आपको डालना हो लिमिट तो डाल देना। बूलियन भी होता है, डेट होता है, टाइम होता है, इंटीजर होता है और रियल होता है। ठीक है गाइस, स्ट्रिंग नहीं होता, क्या होता है बेटा? वारचार।
वारचार।
चलें तो भाई अब हम आ रहे हैं सवाल पे। उस सवाल के अंदर आपको टेबल बनाना है। टेबल, अच्छा उस ओहो मजे की बात ये है कि एग्जामिनर को भी पता है आप इतने जाहिल हो, आप भूल गए होगे, तो उसने बोला कि भाई ये लो, ऑल्दो कि उसको ये नहीं बताना चाहिए, नहीं बताना चाहिए ना उसको। हाँ
ये हर बार देता है।
बताना चाहिए सर।
नहीं नहीं, अबे नहीं बताना चाहिए, उसने खुद बता दिया।
बता दिया, आसानी कर दिया हमारे लिए।
एग्जामिनर ने ये देख लिया कि बच्चे फुल जाहिल आ रहे हैं इस बार, तो बच्चों को उसने बता दिया, वरना आज तक कभी भी नहीं बताया, लिटरली नहीं बताता वो। वो क्यों बताएगा डेटा के टाइप? लेकिन
सर कोई अच्छा वहम आ गया होगा उसको।
हाँ, नेक नेक दिल आदमी था, उसने पहले से बता दिया। बच्चों तो अब क्या करना है आप?
शरीफ।
हाँ बोलो।
नहीं, मैं बोल रहा हूँ सर, शरीफ इंसान।
शरीफ इंसान था, उसके दिल में दर्द था, तो उसने बोला यार बता दो, वरना आज तक कभी भी नहीं बताया। वो कहता है कि बच्चों को पता होना चाहिए।
उसका पेपर खराब है।
हाँ तो गाइस टेबल बनाना है। टेबल बनाने के लिए एसक्यूएल क्यूरी में क्या लिखते हो? क्रिएट, बोलो टेबल,
टेबल।
क्रिएट टेबल लिखते हैं और उसके बाद टेबल का नाम लिखते हैं। बच्चों टेबल का नाम क्या है जल्दी बताओ।
Bird type.
हाँ।
ये कौन है, कौन था ये? अच्छा, टेबल का नाम है बेटा बर्ड अंडरस्कोर टाइप। ठीक हो गया बच्चों, हमने कहा सही है। नाउ अब हम जब क्रिएट टेबल करेंगे तो इस क्रिएट टेबल के अंदर हम बर्ड आईडी बनाएंगे, सही है। फील्ड का नाम क्या है बेटा? बर्ड आईडी। नेम बनाएंगे और साइज बनाएंगे। बच्चों बर्ड आईडी की डेटा की टाइप क्या रखूंगा मैं? इंटीजर। ठीक है बेटा, इसकी डेटा की टाइप आप बोलेंगे सर वार चार, है ना भाई। अच्छा गाइस बर्ड आईडी के अंदर आप इसको इंटीजर भी कर सकते हो और नंबर ऑफ कैरेक्टर्स भी कर सकते हो। क्यों? क्योंकि इसमें चार कैरेक्टर आ रहे हैं, तो अगर आप इसको कैरेक्टर भी करो तो भी ठीक है ना, क्योंकि इसमें चार नंबर ऑफ कैरेक्टर्स आ रहे हैं। ठीक हो गया, इसमें कितने कैरेक्टर आ रहे हैं बेटा? चार कैरेक्टर आ रहे हैं, तो आप ये भी कर सकते हो। फिर आपने नेम को करा वार चार, क्योंकि ये एक स्ट्रिंग टाइप का डेटा लग रहा है, स्ट्रिंग टाइप का मतलब अल्फा न्यूमेरिक कर रहा है, वार चार। बेटा ये साइज है, साइज भी आप क्या करोगे बेटा? वार चार, वेरिएबल कैरेक्टर। ठीक हो गया। प्राइमरी कॉलम किसको बनाएंगे बेटा? बर्ड आईडी को। बच्चों प्राइमरी कॉलम किसको बनाएंगे? बर्ड आईडी को। ठीक हो गया। आइए बेटा, इतना इजी हो गया ये सवाल। अब देखो मैं कैसे करता हूँ।
चलें, ये प्राइमरी कॉलम बने। बच्चों बर्ड आईडी की डेटा की टाइप आप इंटीजर भी रख सकते हो, नंबर ऑफ कैरेक्टर भी रख सकते हो, और कैरेक्टर के आगे लिमिट कर दोगे चार कैरेक्टर, ठीक है, ये भी कर सकते हो। और प्राइमरी कॉलम जब यही होगा तो नॉट नल आएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बेटा टेबल बनाने जा रहा हूँ, तो टेबल बनाने के लिए मैं लिखता हूँ क्रिएट टेबल और टेबल का नाम। और गाइस टेबल का नाम है क्या, bird underscore type. Bird type आ गया बेटा, हमने ये ब्रैकेट ओपन कर दिया और नीचे हम ब्रैकेट क्लोज करेंगे और लास्ट में लगा देंगे सेमीकॉलन, ठीक है। अब बच्चों पहले कॉलम का नाम क्या है, बर्ड आईडी, तो वो मैं यहाँ लिखूंगा। और बर्ड आईडी की डेटा की टाइप या तो चार फोर कर दोगे या इंटीजर कर दोगे। तो मैंने यहाँ पे ब्लैक से कर रहा हूँ बेटा, पहले हम लोग कर देते हैं बर्ड आईडी, ठीक है, प्राइमरी कॉलम होने वाला है। इस बर्ड आईडी को उठा के यहाँ पे लेके आऊंगा, सही है। तो मैंने यहाँ पे लिखूंगा क्या, बर्ड आईडी, पहली फील्ड का नाम क्या है, बर्ड आईडी, ठीक है। डेटा की टाइप यहाँ पर आती है, बाद में लिखूंगा। फिर यहाँ पर आएगा गाइस नेम, हाँ नेम की डेटा की टाइप यहाँ पर आएगी बेटा। नेक्स्ट आपके पास होगा बेटा साइज, साइज यहाँ पर आएगा और साइज की डेटा की टाइप यहाँ पर आएगी, ठीक हो गया गाइस। फिर आएगा प्राइमरी की जो होता है वो हमने कहा भाई प्राइमरी की, और जिस कॉलम को प्राइमरी की बनाना होगा वो। बच्चों अगर तुम बोलते हो बर्ड आईडी को पी के बनाना है, ठीक है, तो आप बर्ड आईडी के आगे लिख दोगे कि वो नल नहीं होना चाहिए। क्या लिखते हो बेटा, नॉट नल, खाली ना हो ना यार वो। अब बर्ड आईडी की डेटा की टाइप तुम या तो इंटीजर कह सकते हो या कैरेक्टर फोर कह सकते हो कि नंबर ऑफ कैरेक्टर चार हो। तो मैंने कह दिया भाई कैरेक्टर चार कैरेक्टर का। नेम के लिए आपने बोल दिया वार चार हो, ठीक है। अब वार चार में मैक्सिमम कितने कैरेक्टर रखे हैं बेटा नाम के, हमने बोल दिया नौ या दस, ठीक है। ये लिखना जरूरी नहीं है लेकिन लिख दो तो अच्छी बात है, कॉमा, ठीक है। साइज में बेटा बताओ मीडियम है, स्मॉल है, लार्ज है, तो सबसे एक दो तीन चार पाँच छः, छः वार चार मैक्सिमम हो सकते हैं, क्योंकि मीडियम का सबसे बड़ा नंबर ऑफ कैरेक्टर्स है ना। तो हमने लिखा वार चार मैक्सिमम वेरिएबल के कैरेक्टर कितने होंगे बेटा, छः तक, ठीक हो गया, सही है ना। अब आप बोलेंगे सर वार चार में नाइन क्यों लिखा, तो भाई नाइन नंबर ऑफ कैरेक्टर, सही है। ब्लैक बर्ड में मैक्सिमम कितने कैरेक्टर हैं बेटा, जल्दी बताओ। नौ, one two three four five six seven eight और नाइन। इस वजह से मैंने क्या करा है, नाइन नंबर ऑफ कैरेक्टर्स। ठीक है ना बच्चों, आगे आ जाओ बच्चों। प्राइमरी कॉलम किसको बनाने जा रहे हो, बर्ड आईडी को, है ना। तो ये बर्ड आईडी यहाँ पे लिख देना। चलें बच्चों, अब पूरा का पूरा टेबल आपने बना लिया है। कोई सवाल है तो मुझसे पूछे, पूछो बच्चों।
Sir, can you repeat why you wrote not null?
क्या रिपीट करूं
Not null क्यों लिखा है?
बेटा? हर वो चीज़ जो प्राइमरी की होती है उसको ये चेक करना कि वो नल नहीं होनी चाहिए, ठीक है। वो फील्ड जिसको तुम प्राइमरी कॉलम बनाने जा रहे हो, it should be not null. Existing check लगाया मैंने, प्रेजेंस चेक लगाया है, ठीक है।
ओके।
सर वो साइज के तो समझ आ गया, ब- जो नेम है वो ब्लैक बर्ड से बड़ा भी तो हो सकता है।
हम्म बेटा नेम जो उसने दिया हुआ है यही है ना, इसी का बनाना है ना।
नहीं, वो उसने ये नहीं बोला कि ये सिर्फ एक पार्ट है डेटाबेस का ऊपर।
जो दिया हुआ है उसी को कंसीडर करें और उसी के लिए लिखें, it doesn't matter. अगर आप ना लिखें तब भी मार्क्स नहीं कटेंगे।
सही है।
सर नेम और साइज में सिंपल कैरेक्टर लिख सकते हैं?
सही।
नहीं, वेरिएबल कैरेक्टर लिखें। चलें गाइस आगे लेके चलो। हम्म चलो Guys ये आपके पास आ गया अगला सवाल।
Yes sir.
इस सवाल को मैं अलग तरीके से करूंगा ताकि आपको समझ आए, वरना इसमें बड़ी कंफ्यूजन होगी। है बहुत आसान, अभी आपको करवाते। अब गाइस आपके माइक से आवाज आ रही है किसी बच्चे की, कौन है ये? अच्छा, डेटाबेस में मैंने आपको बोला ना सबसे आसान टॉपिक है डेटाबेस, बस मेरे साथ तैयारी करते हैं पास पेपर की ना। फिर माइक से आवाज आ रही है, कौन है ये? अहमद बेटा, you have to mute the mic ना। चलें चलो बच्चों, ये एक मैं आपको स्ट्रक्चर्ड सवाल दे रहा हूँ, वो है ये, नजर आ रहा है सबको? हाँ बोलो यस और नो। यस ठीक है बच्चों, सवाल के अंदर वो कह रहे हैं the repeated table आता, ठीक बच्चों यहाँ पे टेबल का नाम है बेटा बर्ड टाइप, ठीक है बेटा, बर्ड सीन, फिर है बेटा पर्सन। चलो बच्चों सवाल के अंदर लिखा हुआ रिटर्न, बेटा रिटर्न का मतलब क्या होता है? Select from where. Return का मतलब एसक्यूएल क्यूरी क्या लिखती है हमेशा? सिलेक्ट फ्रॉम वेयर। कोई भी अगर आपको बोलेगा रिटर्न करना है तो आप बोलोगे सिलेक्ट फ्रॉम वेयर लगेगा। ठीक हो गया भाई, वो तो ठीक है। गाइस यहाँ पे सवाल लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? Number of birds. Guys number of birds का मतलब सम होगा या काउंट होगा? काउंट होगा। ठीक है, नंबर ऑफ बर्ड्स, ये नंबर ऑफ का मतलब होता है, कहता है काउंट। बच्चों अब आपको मुझे बताना है कि ये टेबल है, इस टेबल के अंदर आपको सिलेक्ट फ्रॉम वेयर वाला काम करना है। ठीक है, मान ली ये बात मैंने। आगे कह रहे हैं number of birds of each size seen by the person with the ID of this. बच्चों सवाल को उर्दू में बताएं क्या मतलब है, जल्दी से। माइक अनम्यूट कर रहा हूं मैं, बताइएगा क्या मतलब है।
इसका मतलब ये है कि ये पर्सन जिसकी आईडी है जे वन टू थ्री, उसने कितनी देखी हर साइज की?
Where ID of J one two three लगे, क्या पता।
हाँ और,
उस बंदे ने कितनी देखी सर ये बर्ड्स ईच साइज की?
हाँ और बच्चों और क्या लग रहा है?
सर ये बर्ड टाइप क्या होता है?
बर्ड टाइप क्या होता है बेटा? बर्ड टाइप खुद देखो टेबल में क्या होता है।
बर्ड आईडी, नेम, साइज।
ये भी कोई जाहिल बच्चे हैं यार, बर्ड टाइप नहीं पता।
हाँ
बर्ड की किस्म।
जाहिल सिर्फ सर आके कहता।
बेटा अपने अपने मुंह बंद रखें, you don't have to say anything about any student.
मुकाले।
अपने अपने मुंह बंद रखें। चलो तो बच्चों मैं ये कह रहा हूं कि आपको क्या करना है, आपको बताना है कि बर्ड टाइप क्या है। ठीक है, बर्ड टाइप बता दूं कि भाई बर्ड टाइप एक टेबल है, उसके अंदर बर्ड आईडी है, नेम है और क्या है बेटा, साइज। ठीक हो गया। अब बच्चों आपको एक और चीज मुझे बतानी है, वो ये कि इसके अंदर करना क्या है। अच्छा सही है, आ जाए बच्चों। बच्चों इस सवाल के अंदर करना क्या है, इस सवाल के अंदर आपको सिलेक्ट करना है या रिटर्न करना है नंबर ऑफ बर्ड्स, यानी कि काउंट करके of each size seen by a person जो उस बंदे ने देखी है विद the ID, और आईडी क्या होगी उसकी बेटा, ये आईडी होगी। ठीक है, अब भाई जो उसने देखी है सीन लिखा हुआ है, तो भाई यहाँ पर सीन वाला चक्कर आएगा, यानी कि बर्ड सीन में से आएगा। ठीक हो गया। अब बच्चों जब भी रिटर्न कहते हैं तो रिटर्न का मतलब होता है सिलेक्ट फ्रॉम वेयर, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा सिलेक्ट, देखते रहना अभी। ठीक है बेटा, मैं यहाँ पे लिखूंगा सिलेक्ट, फिर यहाँ लिखूंगा फ्रॉम, और फिर मैं यहाँ लिखूंगा वेयर।
ठीक हो गया बेटा। जब मैं सिलेक्ट लिखूंगा तो सिलेक्ट कहाँ से करना है बेटा, जल्दी बताओ। क्या मैं टेबल का नाम बर्ड टाइप लिखूंगा, बर्ड सीन लिखूंगा या पर्सन लिखूंगा? मैं लिखूंगा क्या, return the number of birds. तो नंबर ऑफ बर्ड्स कहाँ से निकालूंगा, बर्ड टाइप से। ठीक है, तो मैं सिलेक्ट करूंगा बर्ड टाइप, ठीक है, सिलेक्ट करूंगा क्या, बर्ड टाइप, और बर्ड टाइप के अंदर वो कह रहा है ऑफ ईच साइज। तो बच्चों अगर बर्ड टाइप का साइज मुझे सिलेक्ट करना है ना, तो मैं लिखूंगा select bird type dot size. ठीक है, सिलेक्ट बर्ड टाइप और उसके साइज नाम के कॉलम में जाना है तो मैं लिखूंगा डॉट और उसके बाद उस कॉलम तक चले जाऊंगा, that is size. ठीक है ना, that is size comma. अब बच्चों तुम्हें काउंटिंग करनी है, return the number of birds, इसका मतलब होता है काउंट। तो आप क्या करोगे, कॉमा डाल के लिखोगे काउंट, नंबर ऑफ बर्ड्स के लिए क्या लिखोगे, काउंट। और काउंट किसको करना है, जो जो तुमने सीन करें। ठीक है, और सीन के लिए मैं क्या लिखूंगा, बर्ड आईडी, यानी कि यही वाली, देखते रहना अभी, बर्ड आईडी, ठीक है, डॉट बर्ड आईडी डॉट। बच्चों अब आगे क्या लिखूंगा, ये एक्चुअल में आईडी है ना, तो मैं कह रहा हूं भाई टेबल का नाम क्या है बेटा, बर्ड नहीं बर्ड टाइप है, सॉरी बर्ड टाइप, टेबल का नाम है बर्ड टाइप। गाइस बर्ड टाइप से तुम्हें निकालना है साइज, तो क्या लिखूंगा, bird type dot size, bird type नाम का टेबल डॉट साइज निकालना है, है ना भाई, साइज नहीं निकालना, आईडी निकालना है, सॉरी आईडी ना, तो bird type dot bird ID, size तो निकाल लिया ना, बर्ड टाइप साइज और काउंट करना है bird type dot ID. ID किसमें स्टोर है बच्चों जल्दी बताओ, बर्ड आईडी में, शाबाश। तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा, बर्ड आईडी। दोबारा सुन लो, हमने सिलेक्ट किया है बर्ड टाइप का साइज और बर्ड टाइप की आईडी। दोबारा सुन लो, बर्ड टाइप का साइज यानी कि बर्ड टाइप का साइज, और हमने क्या काउंट करा बेटा, बर्ड टाइप की आईडी, क्योंकि काउंट करना है ना आईडी। अब आईडी में मैं कंडीशन लगा दूंगा नीचे कि वो आईडी जो सीन हुई है और वो आईडी जो तुमने देखी है, दोनों बेटा हम इसको काउंट करेंगे। तो सिलेक्ट करें हमने ये दो चीजें, और आगे लिखूंगा as number of birds, as number of birds, ठीक है, as number of birds. Guys from के बाद क्या आएगा, कौन से टेबल में तुम लोग डेटा देखने जा रहे हो बेटा। तो एक तो बर्ड टाइप हो गया जो कि बिल्कुल क्लियर है, है ना भाई, एक तो ये टेबल का नाम आ गया दैट इज बर्ड टाइप, ठीक है। और जो देखना है वो किसमें है बेटा, बर्ड सीन के अंदर, bird type comma bird seen भी आएगा क्योंकि आगे मैं बर्ड सीन भी इस्तेमाल करने वाला हूँ, ठीक है ना। तो दूसरे टेबल का नाम क्या है बेटा, बर्ड सीन, ठीक है गाइस, वेयर में आती है condition, you have to put the condition. अब कंडीशन क्या आएगी वो आप लोग मुझे बताओगे कि बर्ड टाइप की बर्ड आईडी, ठीक है, बर्ड टाइप की बर्ड आईडी किसके बराबर हो बेटा, बर्ड सीन की बर्ड आईडी के। दोबारा सुन लो, अगर बर्ड टाइप की बर्ड आईडी बराबर हो बर्ड सीन के बर्ड आईडी के, ठीक है, और ग्रुप हो जाए किससे बेटा, बर्ड टाइप के साइज से, ठीक है। समझ आ रहा है नहीं आ रहा बच्चों? यहाँ पे यही लिखा हुआ है आईडी ऑफ दिस। हम्म, चलो तो बच्चों हम वेयर में क्या कंडीशन लगाने जा रहे हैं जरा चेक करिएगा। हम वेयर में लगाएंगे कि बर्ड टाइप की बर्ड आईडी बराबर हो बर्ड की सीन की बर्ड आईडी के, यानी कि बर्ड टाइप की बर्ड आईडी बराबर हो बर्ड सीन की बर्ड आईडी के, ठीक है, यही होगा, ठीक है। लेकिन उस आईडी का नंबर क्या है बच्चों, जल्दी बताओ, आईडी का नंबर क्या है, J underscore one two three, J underscore one two three. अब कोई बच्चा मुझे बताएगा J underscore one two three कौन सी बर्ड आईडी है, बर्ड सीन की बर्ड आईडी या बर्ड टाइप की बर्ड आईडी? जल्दी बताओ, सवाल में लिखा हुआ भी है। बोलो बर्ड सीन की बर्ड आईडी या बर्ड टाइप की, जल्दी बताओ चैट पे। हाँ पर्सन के लिए आ रहा है बच्चों, मैं अनम्यूट कर रहा हूँ, जल्दी पूछो क्या सवाल है। मैं कह रहा हूँ वेयर में किसकी बर्ड आईडी आएगी बेटा, बर्ड टाइप की बर्ड आईडी आएगी बर्ड Scene की?
Bird type.
टाइप की।
बेटा सीन की आएगी सवाल में भाई, सीन लिखा हुआ है ना यार।
सर बर्ड सीन की आएगी।
Sir as number of birds क्यों लिखा है?
As number of birds calculate कर रहा है, ये जो तुम काउंट कर रहे हो उसको एज नंबर ऑफ बर्ड्स में डेटा डाल रहा है, ठीक है।
ठीक है, सही।
अब बताओ यहाँ पर कंडीशन कौन सी बर्ड आईडी में आएगी, बताओ बर्ड टाइप की या बर्ड सीन की?
बर्ड सीन की सर।
Bird scene.
Bird scene.
शाबाश, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा वेयर बर्ड सीन की बर्ड आईडी, ठीक है।
सर ये एस के आगे क्या लिखते हैं? एस के आगे।
गाइस बेटा जो तुम काउंटिंग करते हो ना वो इस वेरिएबल में जाके स्टोर होता है, ठीक है, सही है।
ठीक है।
बर्ड सीन की dot bird ID, bird seen की बर्ड आईडी, हाँ हाँ, बर्ड सीन की बर्ड आईडी।
Equals to
बच्चों मुझे बताओ बर्ड आईडी या कुछ और है, कुछ और लग रहा है मुझे, गलत लिखा हुआ है बर्ड आईडी बेटा, bird
sir Scene scene
Person ID.
Scene ID.
ID scene ID है।
person ID.
Pornhub, Pornhub.
ये कौन, ये कौन
Person ID.
पर्स।
जाहिल आया हुआ है बिल्कुल। बेटा घर पे देख लो, ये जो तुम नाम ले रहे हो ना, देख लो घर जाके। अच्छा, मैं कह रहा था कि बेटा कौन सी आईडी आएगा? बर्ड आईडी तो नहीं आने आ रहा क्योंकि बच्चे ने वो उसने देखी है। तो हमने कहा भाई यहाँ पे उसने सीन बाय पर्सन है, सीन बाय पर्सन पे या तो पर्सन आईडी आएगा या सीन आईडी आएगा। बच्चों सोच के बताओ कौन सी आईडी आएगा? पर्सन आईडी, ठीक है, सीन बाय पर्सन है और पर्सन की आईडी ये है, तो यहाँ पर क्या आएगा बेटा? पर्सन आईडी, ठीक है। तो यहाँ पे बर्ड सीन की बर्ड आईडी नहीं आएगा, पर्सन आईडी आएगा बच्चों, ठीक है, सीन बाय पर्सन। तो यहाँ पे क्या आएगा? Bird seen dot person ID, उस बंदे की आईडी है ना बेटा। पर्सन आईडी किसके बराबर है? इसके बराबर है, J underscore one twenty three, ठीक है, किसके बराबर है? J underscore one two three, और ये स्पीच मार्क्स में आएगा, ठीक है। बर्ड डॉट सीन की डॉट बर्ड अंडरस्कोर सीन की bird I person ID, person ID क्यों? क्योंकि ये लिखा हुआ देख लो, ठीक है। बर्ड डॉट सीन की पर्सन आईडी इसके बराबर है, सही है, ठीक है। और दोनों आईडिया बराबर होनी चाहिए, किसकी बेटा? बर्ड टाइप की बर्ड आईडी और इसकी बर्ड आईडी, ये दोनों बराबर होनी चाहिए क्योंकि दोनों की आईडिया सेम है, या दोनों में ढूंढो ये कह दो। तो हम लगाएंगे एंड, एंड दोनों आईडिया बेटा, बर्ड टाइप की बर्ड आईडी और बर्ड सीन की बर्ड आईडी दोनों बराबर हो, तो हम लिखेंगे and bird I bird bird type की बर्ड आईडी बराबर हो बर्ड सीन की बर्ड आईडी की बर्ड आईडी से, डॉट बर्ड आईडी, ठीक है। तो एक्चुअली बर्ड टाइप की बर्ड आईडी और बर्ड सीन की बर्ड आईडी ये दोनों भी बराबर होनी चाहिए, तो हमने क्या लगा दिया? एंड। दोबारा सुन लो, बर्ड सीन की पर्सन आईडी जो है वो किसके बराबर हो बेटा? J dot one twenty three के, और बर्ड टाइप की बर्ड आईडी और बर्ड सीन की बर्ड आईडी भी क्या होनी चाहिए बेटा? बराबर। तो गाइस इसको फिर हमें आगे ग्रुप बाय करके अगर दिखाना होगा तो हम ग्रुप बाय करके दिखा देंगे, वो जो भी डेटा आपके पास होगा। बच्चों ये समझ आया मैंने किस तरीके से किया है ये? ठीक है, आपके एग्जाम में ये इतना मुश्किल नहीं था, आपके एग्जाम में इसको आगे ग्रुप बाय करके भी दिखाया, उसने फिल इन द ब्लैंक्स में दिए, मैंने पूरा करके दिखा दिया। जब अगर ये पूरा समझ आ जाएगा तो फिल इन द ब्लैंक दो, दो मिनट में आपको समझ आ जाएगा, ठीक है बच्चों। अब मैं फिल इन द ब्लैंक दिखाऊं आपको। Sir how do you know, how do you know which column is equivalent? बेटा सवाल में लिखा हुआ होता है ना कि जब आप बर्ड टाइप में ढूंढो तो बर्ड टाइप भी आ गया और बर्ड सीन भी आ गया, सवाल में लिखा हुआ है, ठीक है। पूछो बेटा क्या क्वेश्चन है।
हामिद अली पूछो बेटा क्या हुआ। हाँ हामिद अनम्यूट कर दिया आपको,
सर इसे थोड़ा सा समराइज कर सकते हैं?
समराइज कर सकते हैं। हामिद आपने पूछा ये?
Yes sir.
Hamid देखो इस सवाल में भी कह रहा है रिटर्न करना है कितने नंबर ऑफ बर्ड्स जो उसने देखे हैं पर्सन ने, और उसकी आईडी ये है, ठीक है। तो हमने बोला भाई सबसे पहले यार कि सिलेक्ट करेंगे कि बर्ड टाइप डॉट साइज और कितने नंबर ऑफ बर्ड्स हैं, तो हमने काउंट करा किसको, बर्ड टाइप की बर्ड आईडी को, ठीक है। तो बर्ड टाइप की बर्ड आईडी को हमने काउंट करा है और किसमें काउंट किया बेटा, नंबर ऑफ बर्ड्स में, ठीक है। यहाँ तक समझ आ रहा है हामिद? ये सिलेक्ट ये क्यों करे, इसलिए करा है क्योंकि एक्चुअली हमें मेन चीज़ बर्ड टाइप की बर्ड आईडी के अंदर ढूंढनी थी ना, ठीक है। अब फ्रॉम में मैंने दो टेबल में काम करना है, एक बर्ड टाइप पे काम करना है और एक बर्ड सीन पे काम काउंट करना है। जिस पे मुझे काम करना होता है मैं वो उसके नाम लिखूंगा। अब आगे लिखा हुआ है कितने पर्सन ने देखा है, तो भाई पर्सन आईडी किस में आई है बेटा, बर्ड सीन के अंदर। तो मैंने लिखा वेयर बर्ड सीन की डॉट पर्सन आईडी बराबर हो किसके बेटा, इसके, ठीक है। और उसके साथ साथ बर्ड आईडी अगर बर्ड टाइप की बर्ड आईडी अगर बर्ड सीन के बर्ड आईडी के बराबर होगी तो ही जाके काम बनेगा, वरना काम नहीं बनेगा, ठीक है। बच्चों आगे एक और चीज़ भी है, वो है ग्रुप बाय बर्ड टाइप का साइज। हमें इसको ग्रुप बाय भी करना पड़ेगा और बर्ड टाइप के साइज से करना पड़ेगा। बच्चों ये मैंने बिल्कुल मैक्सिमम मुश्किल सवाल कराया है, अब पास पेपर पे लेके चलूंगा आपको दो मिनट में समझ आ जाएगा। ये देखो बेटा, ये पास पेपर है, पास पेपर में उसने काम किया हुआ है, सिर्फ कह रहा है fill in the blanks full कर दो। उसको पता है कि आप लोग ये हवा टाइट हो जाएगी ये करने में। तो बच्चों आओ मुझे बताओ, return the number of birds. Guys number of birds का मतलब सिलेक्ट कर दिया बर्ड टाइप का साइज, ठीक है, देख लो मैंने भी ऐसी किया, बर्ड टाइप का साइज कॉमा। बच्चों बताओ यहाँ पर क्या आने वाला है, चलिए जल्दी, पहले वाली ब्लैंक्स में क्या आएगा? जी अब्दुल रहमान पूछो, जी हमजा बताओ, पूछो बताओ।
अले तू क्लास में लेट क्यों आता है?
बेटा आपके घर पे होता हूँ ना मैं, इसलिए भूल गए आप हैं अब्दुल रहमान? बेटा पापा से नहीं पूछते। चलो ब्लॉक कर दिया इसको। तो गाइस मैं कह रहा था कि सबसे पहले वाला जो है वो क्यों होता है, जल्दी बताओ बेटा, अनम्यूट कर रहा हूँ आपको।
सर ये आपने वेयर की सेकंड कंडीशन कैसे लिखी, कहाँ से देख, आपको कैसे पता ये कंडीशन लिखी है दूसरी वाली?
अच्छा, वेयर में ये वाली
वेयर की तो दूसरी कंडीशन है।
वेयर की दूसरी कंडीशन, क्योंकि इसमें आपको खुद से जज करना होगा कि आपको जो बर्ड आईडी है ना बेटा, जो बर्ड आईडी है वो बर्ड आईडी दूसरे के बराबर होनी चाहिए, क्योंकि सवाल में लिखा हुआ है ना कि दोनों जो है वो आईडी के अंदर आ रही हैं, तो आईडी दोनों की बराबर हो, किस किस की, बर्ड टाइप की बर्ड आईडी और इसकी बर्ड आईडी दोनों सेम होनी चाहिए, तभी तो, तभी तो मैं ढूंढूंगा, वरना हम एक के अंदर आईडी कैसे लगाएंगे। सही है
बात तो सिर्फ पर्सन आईडी की हो रही है।
मेरा बेटा, पर्सन आईडी किसमें?
सवाल में लिखा है seen by the person with the ID of.
हम्म, तो पर्सन आईडी एक्चुअल में जब दोनों बर्ड आईडी हैं दोनों बराबर होंगी तो मेरा पर्सन आईडी काम करेगा ना। सही है। अब यहाँ पर ये वाली बर्ड आईडी हो और इसकी ये वाली बर्ड आईडी हो, ये दोनों बराबर होंगी तभी तो काम करूंगा। और आगे लिखा हुआ भी है उसने कि भाई एक की बर्ड आईडी दूसरे की बर्ड आईडी से बराबर होनी चाहिए, तब जाके पर्सन आईडी को तुम ढूंढ लेना, ताकि दोनों की बर्ड आईडी में कोई डिफरेंस ना हो। ठीक है, चलो तो भाई यहाँ पर क्या आएगा जल्दी बताओ बच्चों।
सही।
पार्ट ए में क्या आएगा, बी में क्या आएगा, सी में क्या आएगा और डी में क्या आएगा और ई में क्या आएगा? चलो जल्दी बताओ। चलो गाइस वन बाय वन बताओ। ए में बच्चे कह रहे हैं काउंट आएगा, ठीक है गाइस ए में कह रहे हैं काउंट आएगा, ठीक है शाबाश। बी में क्या आएगा बेटा? अभी कराया ना पूरा सवाल, देखो एग्जामिनर को पता है, उसने तभी सिर्फ फिल इन the blanks करने को दिया है। बेटा बी के अंदर आएंगे दोनों टेबल का नाम, ठीक है, तो टेबल के नाम एक तो उसने बोल दिया बर्ड टाइप है ना, और दूसरे का नाम क्या बेटा, बर्ड सीन, सही है। बी में बर्ड सीन आएगा, शाबाश, ठीक हो गया, शाबाश। गाइस अब बताओ बेटा वेयर में सी में क्या आएगा, मैं वेट कर रहा हूं, सी में क्या आएगा? चलो सी में आएगा, क्या आएगा बेटा? हाँ अभी अभी तो कराया मैंने। सी में क्या आएगा, उस पर्सन की आईडी ना, तो पर्सन आईडी है ना एक्चुअल में। अब पर्सन आईडी किससे निकाली है, बर्ड सीन से, तो बर्ड सीन की पर्सन आईडी, ठीक है बच्चों, बर्ड सीन, बर्ड सीन की डॉट पर्सन आईडी, शाबाश, बर्ड सीन की पर्सन आईडी अगर बराबर हो इससे, ठीक हो गया। अभी देखो, अभी हमजा ने भी सवाल किया कि सर डी में हम लोग क्या चेक कर रहे हैं, तो मैंने इसको यही बताया, मैंने कहा भाई अगर बर्ड टाइप की बर्ड आईडी बराबर हो बर्ड सीन के बर्ड आईडी से, तो ये लाजमी चेक करो, एंड बर्ड टाइप की बर्ड आईडी बराबर हो किसके बेटा, बर्ड सीन के बर्ड आईडी से, है ना। चलो तो मैंने यहाँ लिखना है क्या, बर्ड सीन की बर्ड आईडी। चलो और गाइस यहाँ पर क्या आएगा, ग्रुप बाय, ठीक है, यहाँ पर क्या आएगा, ग्रुप बाय। डेटा को ग्रुप बाय करके दिखा दो कैसे, बर्ड टाइप के बर्ड साइज से। ठीक हो गया बच्चों, सही है। तो मुझे उम्मीद है कि ये आपको समझ आ गया होगा। ठीक है, मैंने इसका मुश्किल पार्ट भी आपको करा दिया, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, एसक्यूएल की ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी करें तो इंशाल्लाह ये भी आपको आसान ही लगेगा। चलो सर ये ग्रुप क्यों लगाया, ओ हो हो हो, ठीक है, ग्रुप बाय आपने कभी पढ़ा नहीं ना, ये भी सुन लो भाई। जब वो डेटा को शो करा रहा है ना, तो शो कराते हुए वो ग्रुपिंग कर रहा है। देखो तीन चीज़ें होती हैं, सिलेक्ट, फ्रॉम, वेयर, और आगे होता है ग्रुप बाय या ऑर्डर बाय। बोलो क्या होता है, सिलेक्ट, फ्रॉम, वेयर, आगे होता है ग्रुप बाय या ऑर्डर बाय। जब आप उस डेटा को देख रहे हो तो उस डेटा को देखने मतलब आपको वो डेटा जब स्क्रीन पे शो होगा तो उसकी ग्रुप होगी कैसे बेटा, बर्ड टाइप के साइज से। ठीक है बच्चों, वो आपको पूरे का पूरा डेटा ग्रुप करके दिखाएगा बर्ड टाइप के किससे बेटा, साइज से। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर उसने ग्रुप बाय दिखा दिया कि डेटा को ग्रुपिंग बना के दिखा देगा वो। क्लियर है बच्चों? तो ग्रुप बाय यहाँ पर आ जाएगा। बच्चों इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलो अभी दो ही सवाल हुए हैं हमारे भाई। Now we are moving to the question number three, that is how operating system manage the peripheral hardware. चलो बच्चों बताओ पेरिफेरल हार्डवेयर से कैसे मैनेज करेगा डेटा, जल्दी। हाँ कैसे करेगा जल्दी बताओ। डिवाइस ड्राइवर इंस्टॉल करके, डिटेक्ट करके। आ, और, और हमार कैसे करेगा, अनम्यूट करा मैंने। आमना, फैसल, अरीब, चलो महाद आप बताओ, माहीन आप बताओ।
सर पेरिफेरल का मतलब क्या होता है?
पेरिफेरल का मतलब ऑल those devices जो सीपीयू से कनेक्ट है बट सीपीयू के अंदर नहीं है, बाहर रखी हुई है, जैसे माउस, कीबोर्ड, प्रिंटर वगैरह।
अच्छा।
ठीक है, तो आपसे कह रहा है कि बताओ।
ओके। इंटरप्ट आ सकता है सर इसके अंदर?
सॉरी,
इंटरप्ट हैंडलिंग।
इंटरप्ट हैंडलिंग लिख सकते हैं, लेकिन वो सवाल के अंदर कुछ और है। कह रहा है ऑपरेटिंग सिस्टम कैसे मैनेज करता है सारी पेरिफेरल डिवाइसेस को, यानी कि जो बाहर से आती हैं।
हम्म, ठीक है।
तो आप बोलोगे सबसे पहले डिवाइस ड्राइवर इंस्टॉल करना पड़ता है, है ना। और वो जो डिव- वो जो आती हैं वो वो डेटा आपको देती है, तो उसके अंदर आपको इंटरप्ट को हैंडल करना पड़ता है।
जी जी।
ठीक है, चलो चार पॉइंट लिखने में आपको पॉइंट नंबर वन लिख के बताता हूँ। पॉइंट नंबर वन क्या बोलेंगे? इंस्टॉल्ड, बोलो बच्चों क्या इंस्टॉल करना है? Device driver. Device driver are दो सॉफ्टवेयर जो कि आप इंस्टॉल करते हो ताकि आपकी डिवाइस को ऑपरेटिंग सिस्टम कम्युनिकेट कर पाए। सही है, install device driver to communicate between the peripheral and computer, to communicate between peripherals and computer. ठीक है बेटा, एक बात हो गई। दूसरी बात गाइस, वो आपसे कहता है सेंड और data receive from the peripheral, तो आपको एग्जांपल के हिसाब से बोलना है हैंडल द इंटरप्ट, मैनेज और manage the signal from the device, ये कह सकते हो, manage the interrupt signal, manage the interrupt signal. बच्चों इंटरप्ट सिग्नल कौन देगा, मैं दूंगा या डिवाइस देगी? फ्रॉम डिवाइस। ठीक है बच्चों, और क्या बोलेंगे? Handle buffer to transfer data, है ना भाई, handle buffer memory to transfer data. बच्चों तीन पॉइंट हो गए, चौथा पॉइंट बताओ और क्या लिखें, सोचो सोचो और क्या लिखें बच्चों, बताओ। कोई पॉइंट दिमाग में आ रहा है? चैट पे लिख रहे हैं बच्चे बहुत सारे। मैनेज कम्युनिकेशन बिटवीन, बेटा हो गया ना रोमेसा, ये तो हो गया, और क्या करें सोचो। हम बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हैं, सेंड और रिसीव डेटा, सेंड और receive data to and from peripheral, तो हमें उसको मैनेज करना होगा। सही है, सेंड मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम से हम सीपीयू से डेटा देंगे और सीपीयू से डेटा लेंगे। Send and receive data To and from. To and from का मतलब पता है ना क्या होता है? या तो देंगे या तो डेटा लेंगे। From peripheral. Peripheral devices are दो डिवाइसेस जो सीपीयू से कनेक्ट होती हैं, सीपीयू के बाहर होती हैं, ठीक है। From peripherals such as any input device और एन आउटपुट डिवाइस। ठीक है बच्चों, चार मार्क्स का था, चार पॉइंट हमने लिख दिए। बच्चों मुझे कोई बच्चा बताए जल्दी से कि भाई ऑपरेटिंग सिस्टम के मैनेजमेंट के टास्क बहुत सारे होते हैं, कौन कौन से? Memory management, file management, security management, process management, याद आ रहा है? तो भाई ये चैप्टर नंबर फोर का टॉपिक है, कह रहा है हार्डवेयर मैनेजमेंट के अलावा कौन कौन से टास्क होते हैं। तो हमने कहा चैप्टर नंबर फाइव के अंदर मेमोरी मैनेजमेंट के, हार्डवेयर मैनेजमेंट के अलावा मेमोरी मैनेजमेंट होता है, ठीक है भाई। और क्या होता है बेटा? हाँ, प्रोसेस मैनेजमेंट, सिक्योरिटी मैनेजमेंट, ठीक हो गया भाई। चलें गाइस, वो आगे कह रहा है ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर एक यूटिलिटीज होती है, उस यूटिलिटी का नाम होता है क्या? डिस्क डिफ्रेगमेंटर, जो सारे नंबर ऑफ, मतलब इस तरीके से वो होता है। मैं आपको डायग्राम बना के दिखा देता हूँ कि डिस्क डिफ्रेगमेंटर में वो आपसे ये कहता है कि जो बाइनरी बिट्स है ना बेटा, वो बाइनरी बिट्स इस तरीके से स्टोर होती हैं, ठीक है, दूर दूर। गाइस जब वो दूर दूर स्कैटर्ड करके स्टोर होंगी तो ये अच्छी बात है, बुरी बात है? बुरी बात है। क्यों बुरी बात है? क्योंकि नंबर ऑफ बाइनरी बिट्स जो हैं वो दूर दूर हैं, और दूर दूर होना बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है, बुरी मतलब नंबर ऑफ बाइनरी बिट्स जो हैं वो एक्चुअल में दूर दूर स्कैटर्ड होती है, क्योंकि computer बाइनरी बिट्स को ना इस तरीके से दूर दूर रख देता है। तो ये जो यूटिलिटी है जिसका नाम है डिस्क डिफ्रेगमेंटर, ये नंबर ऑफ बाइनरी बिट्स को एकदम करीब करीब कर देती है। बेटा जब वो करीब करीब कर देगी तो इससे फायदा क्या होगा? इससे फायदा ये होगा कि डेटा को एक्सेस करना क्या हो जाएगा, आसान, और एक्सेस करना फास्ट हो जाएगा, और ये ब्लॉक्स जो हैं ये बिल्कुल करीब करीब हो जाएंगे, तो मेमोरी स्पेस भी कम हो जाएगी और जो हेड की मूवमेंट है वो भी कम हो जाएगी। तो डिस्क डिफ्रेगमेंटर करता क्या है, इन बाइनरी बिट्स को एक के बराबर में एक कर देगा। वो जो एक के बराबर में एक कर रहा है उसको बोलते हैं कंटीजियस बाइनरी बिट्स। बोले क्या बोलते हैं बेटा? कंटीजियस बाइनरी बिट्स, ठीक है। तो डिस्क डिफ्रेगमेंटर क्या करता है, नंबर ऑफ बाइनरी बिट्स को बिल्कुल नियर बाय कर देगा। गाइस नियर बाय करने का मतलब क्या है, बिट्स हो जाएंगी कंटीजियस, ठीक है बेटा, बिट्स हो जाएंगी कंटीजियस, और जब बिट्स कंटीजियस हो जाएगी, कंटीजियस का मतलब होता है वन आफ्टर अनदर, ठीक है। तो हार्ड ड्राइव या डिस्क डिस्क डिफ्रेगमेंटर करता क्या है, नंबर ऑफ बाइनरी बिट्स को बिल्कुल करीब करीब कर देगा। बिल्कुल करीब करीब करने से रीअरेंजमेंट ऑफ ब्लॉक हो जाएंगे और उससे फ्री स्पेसेस ज़्यादा मिल जाएंगी, ठीक है ना। आइए पॉइंट लिखवाते हैं आपके सामने, ये चेक करिएगा। मैंने कहा rearrange block of individual file on hard drive, rearrange blocks of क्या बोलूंगा, individual file on hard drive, ठीक है ना, रीअरेंजमेंट हो गई बेटा। And so they are contiguous to each other, so they are contiguous. Guys, contiguous का मतलब क्या है, नेक्स्ट टू ईच अदर, ठीक है। अब बेटा इससे फायदा क्या होगा, एक्सेस करना फास्ट हो जाएगा, access each file is fast, faster, ठीक है भाई, बिकॉज देयर इज नो, मतलब because there is a contiguous number of block, सही है। So let, so less head movement is needed, hard drive के अंदर जो हेड मूवमेंट होती है वो भी कम हो जाएगी, ठीक है ना बच्चों। चलें, मुझे उम्मीद है कि ये समझ आ गया होगा, इसमें कोई रॉकेट साइंस है ही नहीं यूटिलिटी के अंदर। हाँ ठीक है, सुन लिया मैंने। बच्चों आगे आ गए, वो कह रहा है कीबी बाइट और किलो बाइट में क्या फर्क होता है। बच्चों बताओ, कीबी बाइट जो होता है वो 1024 बाइट को स्टोर करेगा और किलो बाइट जो है वो 1000 बाइट्स को स्टोर करता है, ठीक है ना। अंग्रेजी में लिख देना आप बेटा। कीबी बाइट जो होता है वो कौन सा बाइनरी प्रीफिक्स है, बाइन सॉरी बाइनरी प्रीफिक्स है, और ये डैनरी प्रीफिक्स है, ठीक है। मैंने आपको ऐसे लिख दिया, आपको ज़्यादा समझ आएगा बेटा। ये है बाइनरी प्रीफिक्स। बाइनरी प्रीफिक्स एक मेथड होता है जिसमें डेटा कीबी मीबी के अंदर स्टोर होता है, और ये जो किलो बाइट है बेटा, ये कौन सा प्रीफिक्स है बेटा, डैनरी प्रीफिक्स, सही है।
चलो तो गाइस ये चैप्टर नंबर वन का था। अब आगे भाई वो कह रहे हैं नाइन फोर्टी सिक्स आपके पास एक नंबर है, उस नाइन फोर्टी सिक्स को आपको कन्वर्ट करके देना है किसमें बेटा, बीसीडी के अंदर। करके दिखाओ बच्चों नाइन फोर्टी सिक्स बीसीडी में कैसे होगा। सबसे पहले नाइन फोर्टी सिक्स का बाइनरी नंबर निकालेंगे, फिर चार चार के पेयर में डिवाइड करेंगे, है ना भाई। तो बच्चों नाइन फोर्टी सिक्स का नाइन का अलग, या तो ऐसे करें इसको, नाइन का अलग चार बिट का, nine four nine six four भाई, नाइन फोर्टी सिक्स नहीं नाइन सिक्सटी फोर है। चलो नंबरिंग करते हैं, वन टू फोर एट, चार चार का पेयर होता है ना, one two four eight, one two four eight. Guys अगर आपको नाइन रखना है ना, नाइन, तो आपको आठ को और एक को ऑन करना, बाकी सब जीरो हो गए। यहाँ पे छः बनाना है, चार और दो और बाकी सब जीरो हो गए। यहाँ पे चार बनाना है तो चार को ऑन और बाकी सब क्या होगा बेटा, जीरो। तो ये इस तरीके से होगी, ठीक है बेटा। चलो कोई रॉकेट साइंस है ही नहीं बेटा। अब ये बाइनरी नंबर है, इन बाइनरी नंबर को हेक्सा में करना है तो चार चार का पेयर होता है ना, तो ये कैसे बनेगा जल्दी बताओ। एफ टू, भाई बच्चे बोल रहे हैं सर एफ टू डायरेक्ट, क्या बात है। कैसे होता है, one two one two four eight, कितना पेयर बन गया बेटा, यहाँ से आंसर आ गया two, one two four eight, तो यहाँ से आंसर आ गया एफ। ठीक है बेटा, your answer is F two. क्या बात है, शाबाश। गाइस फोर का आंसर बताओ। कहता है जब आप give the smallest and largest two's complement binary value, सबसे छोटी और सबसे largest binary value using eight bits. बच्चों एट बिट्स के अंदर सबसे लार्जेस्ट और सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू निकाल के आपको देनी है। बच्चों जब आप सबसे छोटी वैल्यू की बात करते हो तो लेफ्ट की साइड की जो माइनस वन ट्वेंटी एट है उसको ऑन कर देना, यानी कि अगर one two four eight sixteen thirty two sixty four और जो माइनस का वन ट्वेंटी एट है ना सिर्फ ये ऑन रहेगी और बाकी सब क्या हो जाएगी ऑफ। सही है, तो ये माइनस वन ट्वेंटी एट करके जो डेटा होगा ये सबसे स्मॉलेस्ट होगा और लार्जेस्ट में ये ऑफ हो जाएगी, और क्योंकि माइनस का रेट है ना बाकी सब क्या होंगी ऑन, ये लार्जेस्ट का है। ठीक है, तो सबसे स्मॉलेस्ट टूस कॉम्प्लीमेंट की वैल्यू है one zero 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 और सबसे लार्जेस्ट की है ये। अगर आपसे कोई पूछे प्लेसमेंट क्या है तो भाई प्लेसमेंट ये होती है, this is minus one twenty eight और ये one two four eight sixteen thirty two और सिक्सटी फोर। गॉट it बच्चों? ठीक है बच्चों, कोई मसला तो नहीं है।
जी चलें गाइस, उसके बाद बाइनरी एडिशन का सवाल है आपके पास, चैप्टर नंबर वन का, बच्चों वाला। जीरो प्लस वन इज, बच्चों zero plus one is one, zero plus one is one, zero plus zero is zero, zero plus one is one, one plus one is zero नीचे और वन कैरी, और वन प्लस वन इज जीरो नीचे और वन कैरी, यहाँ पर आ गया वन और यहाँ पर आ गया वन, ठीक है ना, one zero zero one zero one one, ठीक है बच्चों। बच्चों वाला सवाल है, कहता है ये एक नंबर है बच्चों, वो कह रहा है एक नंबर है, इस नंबर में लेफ्ट साइड से नहीं राइट साइड से तीन डेसिमल प्लेस मूव कराने, तो तीन नंबर कट कर दो, यहाँ से लिखो बेटा, ठीक है, तीन नंबर कट कर दो और यहाँ से लिखो, क्योंकि लिखा हुआ ना राइट थ्री प्लेसेस मूव कराने, तो हमने क्या लिखा वन जीरो जीरो वन वन और एक्स्ट्रा तीन क्या लगा दिए zero zero zero, opposite end पे एक्स्ट्रा क्या लग जाते हैं बेटा जीरो जीरो और जीरो। गॉट इट ना बच्चों? कोई सवाल है तो पूछ लें आप बच्चों, कोई सवाल है तो हैंड रेज कर लें, मैं आपको अनम्यूट कर देता हूँ। मेरे हिसाब से सब आ रहा होगा। किस में बेटा, क्या कह रहे हो जी? हमजा पूछो बेटा, हामिद अली पूछो, क्या हो गया?
पार्ट फोर में डिनरी में आंसर नहीं लिखना था?
पार्ट फोर का है बेटा, यहाँ पे
स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट।
ये वाला
ऊपर स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट वाला।
कहाँ लिखा हुआ है?
के ऊपर वाला।
यहाँ पे नहीं ना बेटा, कहाँ है? आपको बाइनरी में दिखाना होता है,
अच्छा।
सही है, वो तो प्लेसमेंट मैंने दिखा दिया आपको।
सर मेरा ये सवाल था कि जो लार्जेस्ट में है यही वाला क्वेश्चन, तो इसमें जो हाईएस्ट बिट थी 128 पॉजिटिव की, इसे जीरो क्यों किया गया?
चलिए गाइस, हम्म हम्म ये नेगेटिव की बेटा, टूस कॉम्प्लीमेंट में,
अच्छा अच्छा, टू एस कॉम्प्लीमेंट, ठीक है।
ठीक है ना, टूस कॉम्प्लीमेंट नेगेटिव होती है। चलो स्क्रीन वो तो लार्जेस्ट में भी टूस कॉम्प्लीमेंट।
नहीं, लार्जेस्ट में कह रहा हूँ। ओ सही है, ठीक है ठीक है, ठीक ठीक। Sorry sir.
चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो बेटा, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर फोर आ गया चैप्टर नंबर थ्री से। चैप्टर नंबर थ्री में रैम और रोम। चलो भाई बच्चों बताओ, हामिद आप भी बताओगे बेटा रैम क्या, क्या डिस्क्राइब द कंटेंट जो कि रोम में स्टोर होगा, बताओ रोम में क्या क्या स्टोर होता है। नंबर वन, सबसे पहले तो भाई एक सिनेरियो बेस्ड सवाल है। सिनेरियो में कह रहा है सीसीटीवी सिस्टम है जो कि हाउस के अंदर इस्तेमाल कर रहा है, उसमें सेंसर है, कैमरा है जो कि डिटेक्ट कर रहा है प्रेजेंस ऑफ अ पर्सन को, और उसकी मूवमेंट की वजह से जैसे मूव कर रहा है तो रिकॉर्डिंग कर रहा है, वरना रिकॉर्डिंग नहीं कर रहा। तो वो कह रहा है कि भाई computer has both ROM and RAM, तो भाई रोम का क्या कंटेंट, क्या क्या स्टोर होगा बेटा जल्दी से बताओ। रोम स्टोर करेगा क्या startup instruction for the central computer, है ना। रोम में हमेशा परमानेंट डेटा आता है, तो मैंने कहा ROM store the startup instruction, Startup instruction for central computer का बायोस या फॉर सेंट्रल computer लिख दो, सेंट्रल computer जहाँ पे डेटा स्टोर है सीसीटीवी सिस्टम में, ठीक है बेटा। Stores the startup instruction for CCTV के सिस्टम एज वेल, है ना भाई। स्टोर्स द, बच्चों आपको पता है ऑपरेटिंग सिस्टम में एक मेन कंपोनेंट होता है, उसका नाम होता है कर्नल, ठीक है। Stores the kernel of operating system, ये भी आ सकता है। ये stores the startup instruction, store the startup instructions for CCTV system. बस दो भी सही है यार, छोड़ो कर्नल वर्नल वाला, ठीक है भाई। This is point number one and this is point number two. चलें गाइस, वो आपसे कह रहा है कि भाई दो एडवांटेज बताएं डी रैम के। बच्चों जल्दी से बताओ डी रैम का क्या होता है, कॉस्ट ज़्यादा होती है कम होती है डी रैम की? हाँ बच्चों डी रैम की कॉस्ट ज़्यादा होती है कम होती है? बोलो। कॉस्ट लेस होती है भाई, सस्ता होता है, कॉस्ट लेस पर यूनिट होगा, ठीक है बेटा, हायर स्टोरेज कैपेसिटी होगी। चलें गाइस, ये दो चीज़ें हो गई। Now we are moving to the next. बेटा वो आपसे कह रहा है जो सेंट्रल computer है ना, वो सेंट्रल computer स्टोर कर रहा है video file on secondary storage device that will be hard disk drive और सॉलिड स्टेट ड्राइव। ये तो कोई बच्चों वाली बात है, ठीक है। कह रहा है give two reason why magnetic storage is more appropriate than the solid storage device. बच्चों मैग्नेटिक टेप की बात कर रहे हैं, मैग्नेटिक टेप या वाई मैग्नेटिक, अच्छा नहीं मैग्नेटिक टेप की बात नहीं कर रहा। बच्चों आपको पता है ना मैग्नेटिक स्टोरेज किसका नाम होता है दूसरा? हार्ड डिस्क ड्राइव का। बोलो किसका नाम होता है बच्चों? अम्मार, मैग्नेटिक मीडिया किसका नाम होता है? हलीमा, अनम्यूट कर रहा हूँ हलीमा को, हामिद को, अम्मार को, शयान कुरैशी को।
सर हार्ड डिस्क का।
हार्ड डिस्क ड्राइव का। तो
एच डी डी का।
Sir it has larger life span than the SSD.
हाँ एग्जामिनर कितना, हाँ हाँ आप कह सकते हो कि इसमें इसकी, हाँ मैंने बताया था ना एक साल तक ज़्यादा सही रहती है वो। तो मैग्नेट सबसे सबसे पहले कॉस्ट कम होती है यार, सिंपल बात तो ये है, है ना।
जी। सर मुझे पूछना था ये एसएसडी में वो आपने इलेक्ट्रॉन का कुछ बताया था, तो क्या इलेक्ट्रॉन के फॉर्म में डाटा स्टोर होता है?
हाँ ना, इलेक्ट्रॉन्स की पूरा वो बताया था ना, पूरा नैंड गेट टेक्नोलॉजी कॉन्सेप्ट। तो यहाँ पर हमें हार्ड ड्राइव की बात करनी है हमजा। हार्ड ड्राइव की फायदे बताओ, तो आप बोलोगे large number of read write operation, ठीक है, या आप ये कह सकते हो कि magnetic storage has more longevity. ये लिख दूं, क्या लिखूं बच्चों बताओ? Large number of read write operation या magnetic storage have longer longevity? बोलो क्या लिखें?
लॉन्गेटिविटी।
अच्छा, magnetic storage has has large number of read write operation लिखना चाहिए, या have, will have larger number of, larger या large number of read write operation, जिसको तुमने कहा लॉन्गर लॉन्गेटिविटी, लॉन्गर लॉन्गेटिविटी यानी कि लंबा चलता है। ठीक है, एक ये बात हो गई। दूसरा बच्चों चीप होता है भाई, मैग्नेटिक स्टोरेज की कॉस्ट कम होगी। चीप लिख दो यार, छोटो छोड़ो बस। ठीक है बच्चों, अबे यार चीप पे नहीं मिलेगा, पूरा रीजन लिखना पड़ेगा, ये तो बड़ा लंबा है। तो हम पूरा बोलेंगे, क्या बोलेंगे भाई? Magnetic storage cost less per unit, तो वीडियो ज़्यादा स्टोर होंगी। ठीक है, cost is less per unit, so so video, so large, very large storage capacity is required, so very large storage capacity. ठीक है ना बच्चों? चलें गाइस, ये आपका चैप्टर नंबर थ्री से एक सवाल आया था बेटा, मैं यहाँ लिख भी दूं क्योंकि जब मैं पीडीएफ शेयर करूं तो आपको पता हो ये चैप्टर नंबर थ्री का क्वेश्चन है। ठीक है, चलें तो गाइस ये भी एक सवाल हो गया बेटा। ना ओ लो भाई लो, इसका सवाल कितना बड़ा चला है। चलो ओहो, ये चैप्टर नंबर थ्री नहीं, चैप्टर नंबर सेवन में घुस गए हम, और चैप्टर नंबर सेवन के अंदर एआई के अंदर आ गए बेटा। ठीक है, एग्जामिनर अब आपको एआई के अंदर लिया है, कह रहे हैं सीसीटीवी सिस्टम के अंदर एआई आ गया to identify the presence of a person, के भाई बंदा है या नहीं है, सही है, और उसको ट्रैक करना है उसकी मूवमेंट को। Describe how AI use in this system. बच्चों बताओ, मैं आपको ऐसे बता दूं, इंफ्रारेड सेंसर लगा होगा जो डिटेक्ट कर रहा होगा, है ना भाई, सही है। और इसके अंदर बेटा एआई के अंदर इमेज रिकग्निशन होगा जो कि मैच करेगा कि वही बंदा है या नहीं है, और अगर मैच कर जाएगा तो वो कैमरे को सेंड करेगा अपनी ओन। उसमें बताओ बच्चों, मैं अनम्यूट कर रहा हूँ, बताओ क्या लग रहा है एआई क्या करेगा, अपने दिमाग से बोलिएगा। मोशन सेंसर, ठीक है। अम्मार आपको अनम्यूट कर रहा हूँ, बड़े जवाब दे रहे हो ना आप। हलीमा आपको अनम्यूट कर रहा हूँ, अम्मार आपको कर रहा हूँ बेटा, और
सर मैंने पूछा था आप चैप्टर सेवन और सिक्स करवाएंगे?
चैप्टर सेवन नहीं, सिक्स भी करा दिया मैंने, सेवन का एआई कराऊंगा, सिक्स की रिकॉर्डिंग है मेरे पास, वो मैं शेयर कर दूंगा।
सर आपने जो चैप्टर सेवन की भेजी है उसमें सिर्फ एक ही लेक्चर है।
अच्छा मैं देख लेता हूँ, एआई करवा देता हूँ, उसमें एथिक्स है, एआई नहीं है, है ना? ठीक है मैं करा देता हूँ। अमार और आमना फैसल, आप लोग बताओगे बेटा एआई के बारे में, अरीब आप भी बताओगे, आयशा असलम आप भी बताओगे। क्या लगता है बेटा यहाँ पे एआई क्या करेगा? इमेज रिकग्निशन करेगा या नहीं करेगा? बोलो। यूजेस इमेज को पहचानने वाला इमेज रिकग्निशन, ठीक है, इट यूजेस इमेज रिकग्निशन, सही है। और मॉनिटर क्या करेगा भाई? मॉनिटर आपके इमेज को कैप्चर करेगा और उसको मिलाएगा किससे? उस पर्सन से। अगर वो पर्सन आइडेंटिफाई हो जाएगा तो बता देगा भाई यही वाला पर्सन है, ठीक है, सही है ना बच्चों? यही है ना सवाल में, कह रहा है to identify the presence of a person in the house and track their movement, ठीक है बच्चों। इसी बात को मैं अंग्रेजी में थोड़ा पहले उर्दू में बताता हूँ कि भाई मॉनिटर क्या करेगा, इमेज मतलब जो भी इमेज ली है उस इमेज को सेकेंडरी स्टोरेज के अंदर स्टोर करेगा। चलो सबसे पहले भाई मैंने यूज़ किया इमेज रिकग्निशन मेथड, जो कि इमेज को रिकग्नाइज करेगा, ठीक है। उसके बाद मॉनिटर, चलो इसको मैं अपनी अपनी डिफाइन में भाई सबसे पहले देखो क्या करेगा, वो पिक्चर लेगा, पिक्चर लेने के बाद उसको सेकेंडरी स्टोरेज के अंदर स्टोर करेगा, ठीक है। पिक्चर लेने के बाद हार्ड ड्राइव के अंदर स्टोर करेगा बच्चों, सुन लो ये बात। पिक्चर लेगा, पिक्चर लेने के बाद हार्ड ड्राइव में स्टोर करेगा, हार्ड ड्राइव में स्टोर करने के बाद क्या करेगा, वो बंदे की जो भी मूवमेंट या पिक्चर कब लेगा, जब वो बंदा मूव कर रहा होगा, ठीक है। Direction of movement of a person करेगा, use this person to decide where और हाउ टू मूव, मतलब वो जहां भी मूव कर रहा होगा वहां पर शुर करके कैमरा चले आएगा, ठीक है ना। ये बात समझ आ रही है? अक्सर ऐसा नहीं होता कि हम कहीं मूव कर रहे हैं कैमरा हमें फॉलो कर रहा होता है, वहां पर तो बंदा बैठा हुआ होता है वो हमें फॉलो कर रहा होता है, यहाँ पर बंदा नहीं बैठा हुआ। यहाँ पर अगर आप मूव कर रहे हो तो उसको वो सेंस करेगा, सेंस करके यूं करके उस बंदे के पीछे कैमरा चल रहा होगा। अरे समझ में? ठीक है, ये काम कौन करेगा? इमेज रिकग्निशन मेथड, सही है बच्चों? ठीक है, तो यूज इमेज रिकग्निशन मेथड। और अब मैं आगे बोलने जा रहा हूँ कि start recording to the second. हाँ हामिद बोलो बेटा, क्या हुआ? हामिद का कुछ सवाल है? जी हामिद बोलो।
सर प्रेशर सेंसर यूज हो सकता है, मतलब वेट अगर।
हाँ यूज, वैसे मोस्टली यूज होना चाहिए इंफ्रारेड सेंसर, अगर लाइट, लाइट के उस फॉर्म में करना है। लेकिन यहाँ पर, यहाँ पर एआई की बात करनी है तो एआई के अंदर मैं बोलूँगा इमेज शेप, मतलब अगर इमेज मैच कर जाएगा या मॉनिटर जो भी पिक्चर लेगा उसको मैं उस इंसान के पर्सन से मैच करूँगा।
ठीक है सर।
अगर मैच कर गया तो स्टार्ट रिकॉर्डिंग करूँगा हार्ड ड्राइव में जहाँ जहाँ अगर वो पर्सन आइडेंटिफाई हो गया। ठीक है, तो मैं लिखता हूँ start recording to hard drive permanently when a person is identified. ठीक है, start recording on hard disk drive या एसएसडी कब बच्चों, when person is identified, जब पर्सन को तुमने पहचान लिया या उसने पहचान लिया। ठीक है ना, ये एक बात हो गई। चलो भाई स्टार्ट हो रही है। System identifies the direction of movement of a person. System identifies वो बंदा कहाँ पे मूव कर रहा है, the direction of person या direction of movement of person. System identifies the direction of movement of person and uses this to, and uses this to decide where or how the camera record. और बच्चों लास्ट में वो सिस्टम बताएगा दूसरे कैमरा को कि यार ये यहाँ से यहाँ निकल गया, अब तुम अपना काम कर लो। एक कैमरा उसके पीछे तो नहीं जाएगा ना, एक ही डायरेक्शन में जाएगा ना। तो system identifies other camera to start recording based on the direction of movement. बच्चों सिस्टम आइडेंटिफाइज अदर कैमरा, ये system tell other camera, system identifies other camera to start recording based on direction of movement. ठीक है, वो दूसरों को बताएगा भाई ये कैमरा यहाँ पे मूव कर रहा है तो तुम यहाँ पे मूव कर जाओ। ठीक है बच्चों, सबसे पहले इमेज रिकग्निशन आ गई, दूसरा start recording on hard disk drive service when the person is identified. बेटा उसके बाद system identify the direction of the movement of a person, और वही सिस्टम बताएगा दूसरों को कि भाई अब ये यहाँ से यहाँ तक मूव कर गया, अब मेरा काम खत्म हो गया, अब तुम अपना काम कर लो। ठीक है बच्चों, सेंसर के बारे में लिखना बेकार है, सेंसर को छोड़ दो। सेंसर को इससे नहीं लिख रहा क्योंकि यहाँ पे एआई आ गया है, जब एआई आता है तो सेंसर को लिखना बेकार होता है। ठीक है, क्या सवाल है बच्चों?
ठीक है बेटा, पूछो क्या है सवाल। हाँ हैंड रेस कर रहा है हन्नान, हैंड रेस कर रहा है जी। हन्नान पूछो। हलीमा भी हैंड रेस कर रही है, हन्नान बेटा दोनों पूछो क्या हुआ।
सर लॉजिक गेट्स PAPER1 में टू में?
सर मेरा।
बेटा लॉजिक गेट PAPER1 में।
ठीक है सर।
हाँ हन्नान पूछो। कोई सवाल नहीं है, ओके बेटा। अब यहाँ पर आ गए हम लोग पार्ट डी के अंदर। पार्ट डी में वो आपसे कह रहे हैं बेटा an IP version 4 address contains dash group. बच्चों कितने ग्रुप होते हैं आईपी वर्जन 4 में? अनम्यूट करके बताओ। हाँ भाई अली शेख आप बताओ, अम्मार आप बताओ, हन्नान आप बताओ, आमना फैसल आप बताओ। चलो बोलो कितने ग्रुप होते हैं बेटा? गाइस बताइए कितने ग्रुप होते हैं? चार। 32 बिट का होता है ना, तो कितने ग्रुप होते हैं बेटा?
चार।
चार। सही है। Each group is represented in dash bit. कितने? 8 बिट में होता है आई गेस। हाँ सही नहीं कह रहा हूँ? 8 bits represented by four full stop and IP version 6 contain dash group. कितने ग्रुप होते हैं बेटा आईपी वर्जन 6 में? 8 ग्रुप्स। ठीक है। Each group is represented by dash bit. 16 bits होती है ना, याद आ रहा है? ठीक है। और ये किससे कह रहा है multiple group that only contain zeros, भाई डबल कॉलम से रिप्लेस होता है ना गाइस, है ना, याद आ रहा है? अगर 0 0 0 0 और कॉलम 0 0 0 0 होगा तो ये रिप्लेस हो जाए किससे? 4 दफा डॉट से, है ना। चलो चलो भाई बच्चों आगे लेके चलते हैं भाई सब नेटिंग। अगर एक नेटवर्क को मल्टीपल छोटे छोटे नेटवर्क में डिवाइड कर दो, सुन लो बच्चों, अगर एक नेटवर्क को मल्टीपल छोटे छोटे नेटवर्क में डिवाइड करूंगा तो इससे क्या होगा? नेटवर्क की स्पीड बढ़ेगी, है ना, इजियर टू मेंटेन होगा, सही है, इंप्रूव नेटवर्क सिक्योरिटी होगा। ठीक है, तो आपको डिस्क्राइब टू बेनिफिट, अच्छा लिखना भी है डिस्क्राइब भी करना है, क्या बात है। इंप्रूव नेटवर्क सिक्योरिटी लिखता हूँ, ठीक है, डिस्क्राइब भी करना है। एक नेटवर्क को छोटे छोटे नेटवर्क में डिवाइड करना, ये सब नेटिंग कहलाता है। इट इम्प्रूव नेटवर्क सिक्योरिटी, ठीक है। अब सिक्योरिटी से फायदा क्या होगा, चैप्टर नंबर 2 का टॉपिक है, तो all devices can access all the areas of a network ना, नहीं, not all devices can access all the area of a network, मैंने बोल दिया not all devices can access all the area of a network, है ना। सारे नेटवर्क के एरिया सारे डिवाइसेस को नहीं मिलेंगे अगर तुमने सिक्योरिटी इंप्रूव कर दी। बच्चों अलाउज फॉर ईजियर मेंटेन, इससे क्या होगा, अगर एक सब नेटवर्क डाउन हो गया तो दूसरे पे आप सारा का सारा ट्रैफिक को कंटिन्यू कर दोगे, है ना भाई। तो इसको हम बोलेंगे अलाउज फॉर ईजियर मेंटेनेंस, जिससे होगा क्या, अगर एक लिंक डाउन हो गया तो आप डेटा कहीं और से भेज देंगे। तो ये हम क्या बोलेंगे, if one sub network may may need down the rest of the network can continue. If one sub network may need down, जरूरत पड़ी इसको डाउन करने की, so the rest of the network can continue. तो रेस्ट ऑफ नेटवर्क, बच्चों समझ आ रहा है, चैट पे बताइएगा, कैन कंटिन्यू। एक जगह से लिंक डाउन हुआ दूसरी जगह पे चलता रहेगा, आसान है ना। सब नेटवर्क की सब नेटिंग का मतलब होता है एक नेटवर्क के अंदर मल्टीपल नेटवर्क। ठीक है बच्चों जी। आयशा बेटा आप हैंड रेज करियो, क्या हुआ, चलो बताओ। और
सर आपके पास चैप्टर टू की रिकॉर्डिंग होगी?
नहीं, चैप्टर टू पढ़ाऊंगा मैं, अभी पढ़ाया नहीं है इनको, तो चैप्टर टू पढ़ाएंगे अभी, चैप्टर फोर और चैप्टर टू पढ़ाएंगे रमज़ान में। जैसे चैप्टर एट हो गया, अभी थ्री हो जाएगा इस वीकेंड, फिर टू और फोर होगा, ठीक है। पुरानी रिकॉर्डिंग डली हुई है लेकिन नई रिकॉर्डिंग प्रीमियम लेक्चर वाली नहीं है। चलें गाइस, ये हो गया चैप्टर नंबर टू का। Guys this is my logic gate. बस माशाल्लाह माशाल्लाह, पूरा पेपर हमारा ऑलमोस्ट हो गया बेटा, अब लॉजिक गेट रह गया, ये तो बच्चों की तरह करता हूँ मैं यूँ, ठीक है। फरजान बेटा बाद में सवाल कर लेना यार। हाँ बेटा बस अभी होने वाली है क्लास एंड, क्या हो गया बेटा, टेंशन नहीं लो आप, आ जाओ बेटा। आ, अरीब से पूछूंगा, Areeb where is you, where where is you, क्या बात है, अरीब कहाँ है भाई? अरीब अब्दुल्ला अनम्यूट कर दिया आपको। अम्मार आपको भी अनम्यूट करता हूँ, अली शेख आपको भी अनम्यूट कर रहा हूँ, क्या बात है। फातिमा आपको भी अनम्यूट कर दिया, फरजाना आपको भी कर दिया। चलो जल्दी से बताओ, अगर तुम बेटा ये बोलते हो कि not a है तो not a के अंदर नॉट गेट बनता है ए से, और बी में अगर नॉट नहीं है तो क्या बनेगा बेटा, जल्दी बताओ।
Straight line, शाबाश।
Straight line बनेगी सर।
और इसकी मिड पॉइंट क्या है बेटा? इसका मिड पॉइंट जल्दी बताओ क्या है? जॉर, है ना।
जोर।
तो भाई हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे जॉर बना देंगे गाइस, सबसे बीच में हमने जॉर बना दिया, ठीक हो गया। अब ये, ये वाली चीज़ पूरी इमेजनरी ऊपर बनाएंगे और एक वाली नीचे बनाएंगे। Not a का मतलब यहाँ से not a आ गया, ठीक है, और बी यहाँ से आ गया बेटा, दोनों को मिला दिया और गेट से, ठीक है ना, और इसको यूं करके यहाँ पे ले आए, ठीक है। अब डाउन वाले में क्या होगा जल्दी बताओ। सी से डेटा, सी से लाइन आएगी बेटा और डी से आएगी, दोनों को मिलाऊंगा किससे? हम्म, जल्दी बताओ, दोनों को मिलाएंगे कौन से गेट से? बच्चों वेट कर रहा हूं मैं, बोलो। रात के तीन बज रहे हैं, बच्चों का जवाब क्यों नहीं आ रहा है? नैंड से, ठीक है, बच्चे लिख रहे हैं नैंड से। हामिद अली समझ आ रहा है, हमजा समझ आ रहा है, हम लिखेंगे।
सर।
Yes sir.
चलो, नैंड की शक्ल ऐसे होती है ना बेटा, थोड़ी सी गलत हो गई ना, अब सही है। और नैंड के आगे ये बबल होती है और ये जाके यहाँ पे चले गए, ठीक है बच्चों। तो ये वाला पार्ट यहाँ आ गया और ये वाला पार्ट ऊपर आ गया, क्या बात है बच्चों। अब इसका ट्रूथ टेबल करना है? नहीं, ट्रूथ टेबल नहीं करना। कह रहा है describe the function of NAND. भाई नैंड का फंक्शन क्या होता है, चलो जल्दी से बताओ।
मल्टीप्लाई करके इनवर्स कर देता है।
मल्टीप्लाई करके इन्वर्स कर देता है, ये लिखूं मैं? हाँ, ये नहीं लिखना है, हमें इसके ट्रूथ टेबल को डिस्कस करना है कि जीरो is, अच्छा देखो कैसे नैंड है ना, अभी बताता हूँ तो मैं समझाता हूँ मैं। गाइस नैंड गेट पे आ रहा हूँ, देखना अभी, ये नहीं लिखना है, नैंड और नॉर। नैंड का ट्रूथ टेबल बनाओ जरा, माइक अनम्यूट करके। अगर दो उसका बना रहा हूँ, दो इनपुट का, ए बी और आउटपुट का नाम है जेड, एक रॉ, दूसरी रॉ, तीसरी रॉ, जीरो वन जीरो वन दो जीरो दो वन। बच्चों नैंड का आउटपुट बनाना, मल्टीप्लाई और इनवर्स, जीरो जीरो से जीरो उल्टा करो वन, जीरो वन से जीरो उल्टा करो वन, वन, और यहाँ पर क्या है जीरो, ठीक है। तो भाई नैंड के अंदर हम ये लिखेंगे जब दोनों इनपुट वन होंगे तो आउटपुट क्या आएगा, बोलो, अबे बताओ ना बच्चों, मैं अनम्यूट कर रहा हूँ, जवाब दो। मैं कह रहा हूँ जब दोनों इनपुट वन होंगे तो आउटपुट क्या आएगा,
Zero.
Zero. तो ये वाली बात को यहाँ पे लिखना है तो ये फंक्शन बनेगा, सही है। हम क्या बोलेंगे, zero is only output when both input are one. बोलो zero is only output When both input, जब दोनों इनपुट क्या होंगे बेटा, when both inputs are, बोलो क्या,
वन।
वन।
One.
ठीक है गाइस, अब इसी तरीके से नॉर का बनाता हूँ, फिर नॉर के लिए तुम फंक्शन डिस्क्राइब करना। एक है एंड, अच्छा नॉर में क्या होता है, प्लस एंड इनवर्स होता है ना, ठीक है ना। ए आ गया, बी आ गया, और यहाँ पे जेड का मतलब है नॉर निकालना है। एक दो तीन चार, जीरो वन जीरो वन दो जीरो दो वन। गाइस प्लस और इनवर्स करना है, बोलो
वन होगा सर पहले।
One zero zero zero.
zero plus zero one zero zero zero.
It's zero.
Statement किसके लिए बनाऊंगा,
वन के लिए।
तो क्या बोलूंगा बेटा जल्दी बताओ नॉर में,
When one one is only output when both inputs are zero.
Both of them are zero, then it will produce one.
क्या बात है, One is only output when both, क्या both
inputs
Inputs.
Are
zero.
Zero.
Zero. ठीक है बच्चों, तो ये फंक्शन है, मल्टीप्लाई और इनवर्स वाला कोई फंक्शन नहीं है भाई, तो भी मैंने लिख दिया पीडीएफ के अंदर ताकि आपको याद रहे। ठीक है बच्चों, इसका स्क्रीनशॉट लें। अब हम लास्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। माशाल्लाह से रात के तीन तीन बजे तक पढ़ लें तो इंशाल्लाह आप लोग का ग्रेड आएगा इंशाल्लाह, मेहनत आएगा नहीं जाती कभी। चलो
इंशाल्लाह सर।
सर PAPER2 की रिकॉर्डिंग हो गई अपलोड?
हाँ मैं अभी करता हूँ यार, मुझे लिटरली अभी तुम लोग की क्लासेस दे रहा हूँ, इतना टाइम ही नहीं मिल पा रहा है बच्चों। ये लास्ट सवाल है इंटरप्ट हैंडलिंग के बारे में, ठीक है। कहता है एक इंटरप्ट हैंडलिंग जनरेट हो रहा है when key is press on a keyboard, ठीक है। तो कहता है इंटरप्ट हैंडलिंग या computer कैसे इंटरप्ट को हैंडल करता है। बच्चों मैं उर्दू में समझाता हूँ, फिर आप इसको अंग्रेजी में खुद से लिखना। मल्टीपल इंटरप्ट आ रहे होते हैं computer के पास, तो computer के पास जी प्रायोरिटी वाला है।
तो ये प्रायोरिटी वाला है? ओके।
क्या होता है महात बताओ अगर आपको पता है। चलो मैं बताता हूँ, छोड़ो। मल्टीपल इंटरप्ट आ रहे होते हैं, ठीक है। इंटरप्ट फ्लैग के अंदर सबसे पहले या तो जीरो होगा या तो वन होगा। मल्टीपल इंटरप्ट सिग्नल आ रहे होंगे किसके पास, आईएसआर के पास। ISR stand for interrupt service routine. ISR एक तरीके से मल्टीपल इंटरप्ट को हैंडल करेगा। जब वो मल्टीपल इंटरप्ट को हैंडल कर रहा होगा तो देखेगा किसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है। अगर किसी एक की प्रायोरिटी ज़्यादा है और दूसरे की कम है तो वो किसको प्रोसेस करेगा सबसे पहले,
ज्यादा वाले
ज़्यादा वाले।
ज्यादा प्रायोरिटी वाला तो।
और जिसकी प्रायोरिटी कम होगी उसको बोलेगा तुम रुक जाओ। अगर कम वाला होगा और ज़्यादा वाला आ जाएगा तो कम वाले को रोक देगा और ज़्यादा वाले को प्रोसेस कर देगा, ठीक है बेटा। और इस तरीके से input data from the keyboard is processed, है ना। अब इस बात को बेटा पांच मार्क्स का लिखना है। बात यह है कि मैंने कहानी सुना दी, अब इसको अपनी ओन अंग्रेजी में पांच मार्क में लिखो। सबसे पहले interrupt flag is raise in the interrupt register, है ना। सबसे पहले इंटरप्ट फ्लैग की बात करो, पॉइंट नंबर वन। क्या बोले बेटा, Interrupt,
An interrupt flag is raised in the interrupt register.
interrupt flag is raised in interrupt register. This is point number 1. Now point number 2 बेटा क्या बोलेंगे?
प्रायोरिटी,
सिस्टम चेक करेगा इंटरप्ट रजिस्टर को फॉर हायर प्रायोरिटी, है ना। सिस्टम चेक्स फॉर द, ये system checks the interrupt register for higher priority या lower priority?
Higher.
For higher priority interrupt, for higher priority interrupts then current process. किससे बेटा? जो उस वक्त लोअर चल रहा होगा, देन करंट प्रोसेस। ठीक है भाई, ये एक बात हो गई। पॉइंट नंबर 3 गाइस क्या बोले? पॉइंट नंबर 3, अगर ये चीज सही होगी तो current content of the register जो है वो क्या होगी? If it's true it stores the current content of the register on the stack. Stack में डाल देगा, बोलेगा तुम रुक जाओ अभी मैं इसको लेके चल रहा हूँ, है ना भाई। इफ ट्रू देन वो रोक देगा, रोकने को बोल रहा हूँ, it stores the current content of the register on to the stack. क्या बोला मैंने? It stores the current content, मतलब जो करंट कंटेंट होगा उसको कहाँ डाल देगा? बोलो।
स्टैक में। स्टैक में।
It stores the current content of register on stack. बच्चे स्टैक में क्यों डाले?
क्योंकि वो हाई प्रायोरिटी है।
शाबाश। पॉइंट नंबर 4, 5 पॉइंट लिखने। अब हम क्या बोलेंगे? ISR for key press is called. हम आईएसआर को कॉल करेंगे, आईएसआर देखेगा किसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है उसको सर्विस करेगा और उस तरीके से input data from the keyboard is process. ठीक है, अब हम आईएसआर को बुलाने जा रहे हैं तो हम बोलेंगे interrupt service routine for the key press is called.
सही है भाई, आईएसआर को बुला दिया बच्चों। अब आईएसआर क्या करेगा? कॉल्ड, कॉल्ड करके वो क्या करेगा? Input data from the keyboard is process, इसी के अंदर लिख देता हाँ,
सर अरे सर चेक नहीं करेगा किसकी ज्यादा प्रायोरिटी है?
तो वही करना है ना, पहले तो आपने हायर प्रायोरिटी को देख लिया, अब आईएसआर अपना काम कर रहा है। ISR for the key presses is called and it process the input data from the keyboard. ये हम बोलते हैं called the input data from the keyboard is process. पांचवा पॉइंट लिखो, input data from the keyboard is process. बच्चों प्रोसेस होगा, पांचवा पॉइंट भी लिख, छठा पॉइंट भी लिखता हूँ भाई। प्रोसेस होने के बाद the content of the register are restored from the stack, है ना, वापसी आ जाएगा फॉर्म से। The content of register, हाँ तो आगे बताओ क्या होगा बेटा हमजा, आगे बताओ क्या होगा। The content of register are
Restore from the stack,
हाँ रिस्टोर क्यों,
ताकि वो अपना पिछला काम वापस कंटिन्यू कर सके।
शाबाश, ठीक है।
सर आपने चैप्टर सिक्स भी पढ़ाना है अभी?
नहीं चैप्टर सिक्स मैंने वैसे तो पढ़ा दिया है, उसकी रिकॉर्डिंग है मेरे पास, मैंने शायद यूट्यूब पे भी डाली है ना।
सर वो भेज दें प्लीज़।
ठीक है मैं भेज देता हूँ, उसकी रिकॉर्डिंग तो यूट्यूब पे भी डाली हुई है, लेकिन प्राइवेट या अनलिस्ट करी हुई है। सही है बच्चों,
सर ये किस चैप्टर का सवाल था?
ये बेटा ये था आपका चैप्टर नंबर फाइव का इंटरप्ट का, लिख दूँ उस पर, इसकी रिकॉर्डिंग डाली हुई है मैंने ग्रुप,
फोन में भी आ सकता है वो फेच एग्जीक्यूट साइकिल।
बल्कि चैप्टर नंबर फोर का ही था, फैच एग्जीक्यूट साइकिल का, फाइव का नहीं था, ये चैप्टर नंबर फोर का था। उसमें चैप्टर फाइव में सिर्फ इंटरप्ट हैंडलिंग है, उसमें भी एक पार्ट है, लेकिन ये एफ ई साइकिल है chapter number four, particularly fetch execute cycle. तो टेंशन नहीं लो, ये तो मैं अभी कराऊंगा ना, चैप्टर नंबर फोर चैप्टर नंबर टू कराऊंगा मैं भी।
ये आप ये आप पीडीएफ अभी भेज देंगे ग्रुप में?
जी बेटा अभी भेज रहा हूँ, अभी तो क्लास खत्म हो गई है हमारी, क्योंकि माशाल्लाह से हमने पूरा पेपर कर लिया है। मुबारक हो आपको।
सर कल PAPER2?
खैर मुबारक सर।
पेपर क्या कह रहे हैं, PAPER2 अभी करूँ?
नहीं, कल PAPER2 होगा। सर अभी कैसे, अभी कैसे होगा सर,
कल PAPER2 होगा।
सर
शहीद हो जाएंगे।
मैं थक गया हूँ भाई, मेरे अंदर हिम्मत नहीं है रात।
सर कल आप क्लास में क्या पढ़ाएंगे?
कल की क्लास में क्या पढ़ाऊंगा? कल की क्लास में सोच रहा हूँ चैप्टर टू या चैप्टर थ्री खत्म, चैप्टर थ्री हमारा आधा हो गया, वो खत्म करा,
करवा दें।
थ्री खत्म करा दो ना।
सब खत्म करा दिया सर।
सर जो आपसे सेवन और एट क्लास रखते हैं उसमें पी वन के टॉपिकल कवर करा रहे हैं? नहीं तैयब, उसके अंदर मैं पूरा लेक्चर देता हूँ, वो मेरा एक रेगुलर बैच है, उनका टाइम रखा हुआ है मैंने, तो उसमें मैं पूरा इनको टॉपिक कवर कराता हूँ, फिर उसके टॉपिकल पास पेपर होते हैं। ठीक है, तो अभी मैं इनको कराऊंगा चैप्टर नंबर सेवन, ओ सॉरी चैप्टर थ्री, और चैप्टर थ्री में मैं क्या शुरू कराऊंगा, इनपुट आउटपुट डिवाइस, है ना बच्चों?
सर चैप्टर टू नहीं था कर पाना आपने?
चैप्टर थ्री पहले ख़त्म करके जाऊंगा। ठीक, पहले थ्री, थ्री कितना हो गया बच्चों, मुझे याद भी नहीं आ रहा।
अच्छा अच्छा ठीक है।
थ्री में मैंने इनको,
तो वो आपने शायद ब्लू रे तक करवाया था।
यानी कि मैंने सब करा दिया सिवाय इनपुट और आउटपुट डिवाइस के। मैंने करवाया है, हम्म, इसको,
और लॉजिक
आप हार्डवेयर की बात कर रहे हैं सर?
हाँ हार्डवेयर की।
आ, याद नहीं है अब सर।
मैंने उसमें आपको वो कराया था, स्टोरेज डिवाइस कराया था।
सर उसमें लॉजिक गेट्स भी रहता है।
ठीक है, उसमें लॉजिक गेट भी करा देंगे आपको। तो कल की क्लास के अंदर बच्चों इनपुट आउटपुट डिवाइस पे हम मिलेंगे और उसका मैं लेक्चर बना के रखूंगा, तो उसको मैं कवर कराऊंगा। ठीक है बच्चों, आज की क्लास के लिए हाँ
सर वो आपने जो आज डेटाबेस के जो टॉपिकल कराए थे उसका पीडीएफ आप शेयर करेंगे ग्रुप में?
मैं कर दूंगा पीडीएफ शेयर, लेकिन आपको वो ग्रुप पे डाल तो दिया मैंने, रिकॉर्डिंग डाल तो दी है उसकी।
नहीं, खाली पीडीएफ अगर उसका चाहिए।
ओके बेटा, मैं शेयर कर देता हूँ।
Okay sir, thank you.
ठीक है चलो बच्चों, अगर ये पेपर आप लोगों का आता है जो मैंने आज कवर कराया तो कितने मार्क्स आते, सच से बताओ।
पचपन साठ आराम से।
हाँ बच्चों, ये वाला पेपर में से कितने मार्क्स आते?
आते
फिफ्टी फाइव प्लस लगा लें।
कितने कह रहा है ये, पचपन साठ?
जी।
क्या बात है। बाकी बच्चे बेटा कितने मार्क्स आते?
इतना ही आते हैं आस साठ के आस पास ही।
पचपन साठ आते। बस हमें फिफ्टी फाइव सिक्सटी का टारगेट रखेंगे तो इंशाल्लाह पी टू के अंदर भी अच्छा ग्रेड आएगा। चलो बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आज की क्लास समझ आ गई होगी। Thank you very much. अल्लाह हाफिज़। सैरी कर लें बेटा, तीन बज रहे हैं। टाटा।
अल्लाह हाफिज सर।
अल्लाह हाफिज सर।
आपके सर।